नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। Sandeep Jyani नाम है हमारा और आज का हमारा सब्जेक्ट है Irrigation Engineering। इस एक सेशन के अंदर Irrigation Engineering को कंप्लीटली रिवाइज करने वाले हैं हम। दोस्तों, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप सिविल इंजीनियरिंग रिलेटेड जो भी कॉन्टेंट है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काम आने वाला, वो आप इंस्टेंटली एक्सेस कर पाएँ। साथ ही साथ में कोई भी नया सेशन, चाहे लाइव वीडियो हो हमारी या फिर रिकॉर्डेड सेशन हो, वो भी आप तक इंस्टेंटली नोटिफिकेशन पहुंच पाए। आपने अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि वहां पे जो अपडेट्स, नोटिफिकेशन या जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो भी आप वहां पर ले सकते हैं। सो, बाकी सोशल मीडिया हैंडल के लिंक्स भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। A very good evening to all of you, सभी को नमस्कार। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारे इस सेशन को। Irrigation Engineering की बात करें तो इरिगेशन है क्या बेसिकली? क्या प्लांट तक पानी पहुंच जाना ही इरिगेशन है क्या? कुछ हद तक है, कुछ नहीं है। इरिगेशन पर्टिकुलरली वर्ड हम यूज कर रहे हैं जब आर्टिफिशियली वाटर हम सप्लाई कर रहे हैं। बारिश से, प्रेसिपिटेशन से अगर पानी मिला है तो उसको हम इरिगेशन नहीं कह रहे हैं। इरिगेशन हम कह रहे हैं कि हम जो आर्टिफिशियली पानी प्रोवाइड कर रहे हैं उसको कहते हैं इरिगेशन, जिसकी मदद से अब प्लांट ग्रो करेगा। इरिगेशन के एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, बिल्कुल बिल्कुल जो बेसिक चीजें हैं इनके ऊपर फिलहाल अभी हम नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को पता है क्या एडवांटेज है क्या डिसएडवांटेज है। काम की चीजों पे बात करते हैं क्योंकि रिवीजन करना है, एग्जाम टाइम चल रहा है हमारा। सरफेस इरिगेशन का मतलब जब सरफेस के ऊपर से आप पानी प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके फर्दर टाइप्स हो सकते हैं हमारे पास, जो कि फ्लो इरिगेशन, फ्लो के अंदर पेरिनियल जो पूरे साल फ्लो करेगा वाटर, इनंडेशन या फ्लड इरिगेशन, लिफ्ट इरिगेशन, ये इसके कुछ टाइप्स हैं कि फ्लो के अंदर ये टाइप्स हो सकते हैं, लिफ्ट इरिगेशन हो सकता है। सरफेस वाले कंपोनेंट्स है ये। सब सरफेस का मतलब ग्राउंड के नीचे आप वाटर जब सप्लाई कर रहे हैं। सरफेस इरिगेशन पे कौन-कौन से फैक्टर्स डिपेंड करते हैं कि सरफेस इरिगेशन कितना बेहतर होगा, उसकी एफिशिएंसी कितनी अच्छी होगी, ये इस बात पे डिपेंड करेगा फील्ड कैसा है, फील्ड का स्लोप कैसा है, वहां की परमिएबिलिटी, वहां का रफनेस कैसा है, पानी की कितनी डेप्थ आपको प्रोवाइड करनी है, कितनी दूर तक, लेंथ ऑफ रन क्या है उसका, कितने समय तक पानी चाहिए, size and shape of the water course, वो पानी का रास्ता जहां से पानी आने वाला है, वो डिच कह लीजिए या वाटर कोर्स कह लीजिए, वो गड्ढा कह लीजिए, वो चैनल कह लीजिए जिसके थ्रू पानी आने वाला है। कैनाल बड़े साइज की होती है और डिच या फिर वाटर कोर्स छोटे साइज के होते हैं। कैनाल से पानी खेत तक जो पहुंचता है वो डिच के थ्रू या फिर ये आपका वाटर कोर्स जो होता है उसके थ्रू पहुंचता है। Discharge of water course, field resistance to erosion etcetera etcetera, इन सब पे ये डिपेंड करता है। सरफेस इरिगेशन के फर्दर टाइप्स की बात की थी हमने, फ्लो इरिगेशन या फिर लिफ्ट इरिगेशन। ग्रेविटी के कारण अपने आप पानी बह जाए जैसे कि कैनाल्स में, तो फ्लो इरिगेशन है। लिफ्ट इरिगेशन जब आपको ट्यूबवेल के थ्रू, पंप वेल के थ्रू, सबमर्सिबल पंप्स के थ्रू अगर लिफ्ट करना पड़ रहा है, उसके बाद आप प्लांट्स को सप्लाई कर रहे हैं, तो that is lift irrigation.
फिर फ्लो इरिगेशन के अंदर पेरिनियल इरिगेशन की बात की थी हमने। कांस्टेंट और कंटिन्यूअस वाटर अगर अवेलेबल है तो उसे पेरिनियल इरिगेशन कहेंगे हम। और पेरिनियल इरिगेशन आप कैसे कर सकते हैं? पेरिनियल इरिगेशन लगातार कैनाल चल रही है ट्वेंटी ट्वेल्व मंथ्स लगातार कैनाल चल रही है, तो उस केस में हमेशा आपके पास पानी अवेलेबल होगा, तो वो डायरेक्ट है, डायरेक्टली कैनाल का पानी आपने यूज कर लिया। स्टोरेज का मतलब है पहले आपने स्टोर किया उसे रिजर्वायर में और फिर उसके बाद उसे आपने यूज किया। तो अगर continuous supply of water available है तो उसे पेरेनियल इरिगेशन कहेंगे। नेक्स्ट टाइप आता है फ्लो इरिगेशन के अंदर इनंडेशन या फ्लड इरिगेशन। पुराना मेथड है, कन्वेंशनल मेथड है, इतनी ज्यादा कोई इंजीनियरिंग या साइंटिफिक अप्रोच इसमें नहीं लगाई गई। सिंपल क्या करना है, खेत को पानी से भर दीजिए। तो जहां पर पानी की अवेलेबिलिटी ज्यादा होगी या ऐसी क्रॉप होगी जिसकी डिमांड पानी की बहुत ज्यादा है, उसके लिए हम ये कर सकते हैं। डेल्टा रीजन्स के अंदर ये प्रैक्टिस की जाती है। देन आते हैं सब सरफेस, ग्राउंड के नीचे जो आप पानी प्रोवाइड करते हैं। तो नेचुरली कैसे होगा कि आप कोई कैनाल जा रही है, वो अर्दन कैनाल है, लाइंड कैनाल नहीं है। कोई रिवर जा रही है, उस रिवर का डिस्चार्ज सीपेज होता होता फील्ड तक पहुंच रहा है ग्राउंड लेवल से नीचे नीचे ही, तो इसे आप क्या बोल देंगे कि नेचुरली ग्राउंड के नीचे से पानी सप्लाई हो रहा है उस प्लांट की रूट को, तो ये कहलाता है नेचुरल सब सरफेस इरिगेशन। आर्टिफिशियली अगर हमें प्रोवाइड करना है, परफोरेटेड पाइप्स अगर हम बिछा दें ग्राउंड के नीचे नीचे ही, जिसके अंदर पानी सप्लाई करें अगर हम, तो वो आर्टिफिशियली सब सरफेस इरिगेशन है। काम की चीज क्या है, इन सब में से बेसिक बेसिक एक वन लाइनर क्वेश्चंस बनते हैं डेफिनेशन बेस्ड। तो टाइप्स ऑफ इरिगेशन के अंदर हर एक से रिलेटेड बस कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं। जैसे आप गूगल पे कुछ भी सर्च करते हैं ना, आपको मेथड्स ऑफ इरिगेशन सर्च करना है, तो आप इरिगेशन मेथड्स ऑफ अगर आप ये भी सर्च करेंगे तो सेम रिजल्ट प्रोड्यूस हो जाएंगे, क्योंकि वो कीवर्ड्स के हिसाब से चलता है। सिमिलरली अगर हर टॉपिक के कीवर्ड्स की बात करें, हर जो आपके जो मेथड्स हैं, जैसे अगर इनंडेशन की बात करें तो इनंडेशन ओल्ड मेथड है, पानी से सबमर्ज रखते हैं, डेल्टा रीजन में प्रैक्टिस किया जाता है, तो ये इसके कुछ कीवर्ड्स है जहां से क्वेश्चन बनेगा आपका। मेथड्स ऑफ इरिगेशन के अंदर अगर आए तो इरिगेशन को मेजरली चार मेथड्स में आप डिवाइड कर सकते हैं, या इरिगेशन के चार सब सिस्टम्स हैं। पहला सब सिस्टम क्या है, वाटर को सप्लाई करने का सब सिस्टम, जिसके अंदर आप जो सरफेस पॉन्ड्स है, रिवर है या सोर्स ऑफ वाटर है, सोर्स ऑफ वाटर से आप पानी ले रहे हैं, वो क्या है, वाटर सप्लाई का सब सिस्टम। फिर वाटर को डिलीवर करने का सब सिस्टम, अब रिवर से आप कैनाल में लेके जाएंगे, मेन कैनाल में, मेन कैनाल से ब्रांच में लेके जाएंगे, ब्रांच से आप उसे डिस्ट्रीब्यूटरीज में लेके जाएंगे, माइनर मेजर इनमें लेके जाएंगे और फर्दर फील्ड तक पहुंचाएंगे वाटर कोर्स के थ्रू। तो ये कौन सा सिस्टम है, ये वाटर डिलीवरी सिस्टम है। वाटर डिलीवरी सिस्टम पहले क्या हुआ, सोर्स से लिया आपने वाटर सप्लाई सिस्टम में, डिलीवरी सिस्टम में उसे खेत तक डिलीवर करवाया। अब वहां तक जब डिलीवर हो गया है तो उस फील्ड में वो कैसे यूज हो रहा है, तो वाटर यूज सब सिस्टम आ जाता है, जिसके अंदर सरफेस पे आप यूज कर रहे हैं, सब सरफेस पे आप उसे यूज कर रहे हैं, या फिर स्प्रिंकलर के थ्रू कर रहे हैं, ट्रिकल इरिगेशन कर रहे हैं। तो जब पानी यूज हो चुका है, प्लांट तो पानी यूज कर लेगा, लेकिन क्या प्लांट सारा का सारा पानी यूज करेगा जो उस पर्टिकुलर फील्ड में अवेलेबल है? नहीं।
तो जो बच गया पानी, अब जो प्लांट की ग्रोथ के यूज नहीं आ रहा है उसे वहां से हमें रिमूव भी करना पड़ेगा, ड्रेन भी करना पड़ेगा। अगर नहीं किया तो वो वहां पर एरेशन नहीं कर पाएगा, मतलब सॉइल के सारे के सारे वॉइड्स जो हैं वो पानी से भरे रहेंगे, तो एरेशन नहीं होगा। एरेशन नहीं होगा तो उस पर्टिकुलर प्लांट के नीचे जो सॉइल है उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो प्रॉपरली काम नहीं कर पाएंगे, उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, वो अपनी जो एरोबिक रिएक्शंस करेंगे उस प्लांट की ग्रोथ में सपोर्ट करने के लिए, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करने के लिए, वो नहीं मिलेगा प्लांट को, तो धीरे धीरे प्लांट को ही डैमेज होना शुरू हो जाएगा। तो चार सब सिस्टम्स हैं, वाटर सप्लाई का, फिर डिलीवर करने का, उसके बाद उसे यूज करने का और फिर ड्रेनेज का। तो ये वाले सारे चारों इंपॉर्टेंट हैं। देन बात करते हैं ये टेक्निक जो हमने अभी देखी, सरफेस इरिगेशन के अंदर फ्री फ्लडिंग करवा सकते हैं, बॉर्डर करवा सकते हैं, चेक, बेसिन, फरो, ये इसके टाइप्स आते हैं। सब सरफेस इरिगेशन के अंदर नेचुरल और आर्टिफिशियली है। देन आता है हमारे पास स्प्रिंकलर और फिर ड्रिप इरिगेशन। फ्री फ्लडिंग के अंदर रोलिंग टेरेन में ये सूटेबल होता है। तो जिस हम कीवर्ड की बात कर रहे थे, डेल्टा रीजन में प्रैक्टिस किया जाता है, पुराने ज़माने से चल रहा है और रोलिंग टेरेन के लिए ज़्यादा सूटेबल होता है। बॉर्डर इरिगेशन के अंदर हम क्या करते हैं, फील्ड को लेवल करेंगे और बेड्स में आप इसे डिवाइड कर देंगे। इन बेड्स की बात करें अगर तो 100 टू 400 इनकी लेंथ रहती है। इनकी अगर हम विड्थ की बात करें तो 10 टू 20 मीटर इन फील्ड्स की विड्थ रहती है। एक डिच कॉमन चलेगा और इस डिच के अंदर पानी सप्लाई चलती रहेगी। आपने यहाँ पर इसे रोक दिया और पानी इस पर्टिकुलर सेगमेंट में आ गया। जब ये भर गया तो यहाँ से पानी को ऑन किया, ये इधर चला गया, इसको क्लोज कर दिया यहाँ पर। तो इन गेट्स को यहाँ पर gate लगते हैं, यहाँ पे क्या होते हैं, टेम्परेरी gate होते हैं, जिन्हें क्या बोलते हैं, नक्कास बोलते हैं। तो वो नक्का जब आप यहाँ पर लगा देते हैं, आपने इसको क्लोज किया, यहाँ से ओपन कर दिया, फिर इसको क्लोज कर दिया, यहाँ से ओपन कर दिया, एंड सो ऑन, आप इसके अंदर इरिगेशन प्रोवाइड कर देते हैं। सो लेंथ 100 टू 400 के बीच में, विड्थ जो रहती है वो 10 टू 20 मीटर के बीच में यहाँ पे रहेगी। For high value crops the bed may be still smaller, specially where water is costly. जहां पर पानी महंगा होगा वहां पर इन फील्ड्स की आप डायमेंशंस और कम कर देते हैं। देन आते हैं चेक, चेक फ्लडिंग या फिर irrigation, sorry check flood, check flooding irrigation. इसके अंदर वो सॉइल के लिए ज़्यादा सूटेबल है जिनकी परमिएबिलिटी ज़्यादा होती है, तो चेक फ्लडिंग इरिगेशन वहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम क्या बनाते हैं, ये जो लीव्स या बॉर्डर्स बनाते हैं ये अलोंग द कंटूर्स बनाते हैं, सेम एलिवेशन वाले पॉइंट्स के अलोंग यहाँ पर हम इन्हें बनाते हैं और उसके बाद एक कनेक्टिंग लीव जो है वो भी यहाँ पे कनेक्ट करते हैं या प्रोवाइड हम करते हैं। इसके अंदर <clears throat> ये मेथड ज़्यादा सूटेबल हाई परमिएबिलिटी वाली सॉइल के लिए क्यों है? The reason is that the water quickly spreads over the entire area before it goes deep below the root zone depth into the ground and joins the water table. Thus, the water loss due to infiltration is prevented or reduced. अगर हम इस तरीके से इरिगेशन करेंगे, ये कंटूर लाइंस के अलोंग या सेम हाइट के पॉइंट्स के अलोंग ये लीव्स बना देते हैं हम तो। नेक्स्ट आते हैं बेसिन इरिगेशन। बेसिन इरिगेशन में आपसे पूछा जाता है ऑर्चर्ड्स को इरिगेट करने के लिए कौन सी इरिगेशन को यूज करते हैं, तो वो है हमारे पास बेसिन इरिगेशन। तो इतनी सी चीज आप इससे रिलेटेड याद रखना। फरो इरिगेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि आप एक कंटिन्यूअस डिच के अलोंग पानी जब प्रोवाइड करते हैं, एक तो क्या है बहुत ही सारी हैं, मल्टीपल हैं, जब कंटिन्यूअस डिच के अलोंग वाटर सप्लाई किया जाता है तो इसे फरो इरिगेशन हम कहते हैं, जैसे कि पोटैटो की खेती के अंदर या कॉटन की खेती में आपको देखने को मिलता है। इसके अंदर आप हाफ से लेकर के वन फिफ्थ पोर्शन ही फील्ड सरफेस का वेट करते हैं। इसके अंदर जो वाटर अवेलेबल होगा प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए यहाँ से एक्सट्रैक्ट करता रहेगा। देन आता है स्प्रिंकलर इरिगेशन। उन क्रॉप्स के लिए सूटेबल है जिनके लिए पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम है, एकदम फ्लडिंग टाइप का वाटर नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा डेप्थ का वाटर नहीं चाहिए जिनके लिए, उनके लिए सूटेबल है। ऑब्वियस है कि यहाँ पर वाटर के लॉसेस भी ज़्यादा होंगे, इवेपोरेशन लॉसेस ज़्यादा होंगे, इनिशियल जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो भी ज़्यादा रहेगा। एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट जब आप इसके थ्रू ले जाएंगे या जब ट्रैक्टर्स यहाँ पर रन करेगा तो उसके बीच में भी ये अड़चन पैदा करेंगे। तो ये कुछ कुछ इसके ड्रॉबैक्स है। अदरवाइज इसके बेनिफिट की बात करें तो यहाँ वाटर की एफिशिएंसी बहुत अच्छी हो जाती है। लॉसेज जो हैं अदर देन इवेपोरेशन, कन्वेयंस के जो लॉस हैं यहाँ तक आने का, क्योंकि पाइपलाइंस के थ्रू ही आ रहा है तो उसके अंदर वो भी लॉसेज बहुत मिनिमल होते हैं। और ये dry crops, vegetable, flowering crops, orchards, plantation crops, इन सब के लिए ये सूटेबल है। जहां पर सॉइल ऐसी है कि जल्दी इरोजन हो जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा पानी जैसे ही फ्लो किया उस पर तो पानी के साथ फ्लो करने शुरू कर देगी, तो ऐसी सॉइल के केस में भी स्प्रिंकलर इरिगेशन बहुत हेल्पफुल रहता है। ऐसी सॉइल जो लेवल्ड नहीं है, प्रॉपर लेवल नहीं है, जहाँ पर पानी आप उसे फ्री फ्लड करवा के नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं, वहाँ पे भी ये हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि ये तो स्प्रे होके जाएगा, बारिश की पानी की तरह ये गिरेगा। तो इसकी मेन मेन बातें ये थी। नेक्स्ट आते हैं ड्रिप इरिगेशन। ड्रिप इरिगेशन क्या करेगा, परफोरेटेड पाइप्स के थ्रू रूट्स के पास ही सॉइल पे ये पानी ड्रॉप करता रहेगा, तो ये ड्रिप इरिगेशन है। ये और ज़्यादा बेहतर मेथड आ गया यहाँ पर। इस मेथड के अंदर 12 टू 16 mm डाया की ट्यूबिंग पाइप्स जो हैं वो लगाई जाएंगी और इन ट्यूबिंग पाइप्स के आगे फीडर पाइप्स कनेक्टेड होंगे जिनसे इनको पानी मिल रहा है। यहाँ पर वाटर बहुत कम रेट पर अप्लाई होता है, 2 टू 10 लीटर्स पर आवर, तो इसी वजह से इसकी एफिशिएंसी बहुत अच्छी हो जाती है। लगभग 90% इसकी एफिशिएंसी है, जितना पानी सप्लाई किया जाएगा उसका 90% ऑलमोस्ट प्लांट तक पहुंचेगा यहाँ पर, तो ये और ज़्यादा बेहतर हो जाता है। दैट्स ऑल. और मेन मेन बातें इनके बारे में यही हैं। नेक्स्ट आते हैं सेडिमेंट। पानी जो आएगा इरिगेशन वाला पानी, इरिगेशन वाले पानी के अंदर अगर कोई सेडिमेंट आ रहे हैं, अब पानी को हम अलग अलग एस्पेक्ट से पढ़ते हैं। पानी को हम पढ़ते हैं हमारे ड्रिंकिंग पर्पज से, जो एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग वन में पढ़ते हैं, एनवायरनमेंट टू में पढ़ते हैं वेस्ट वाटर को, फिर उसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं। आरसीसी के अंदर हम उस पानी को पढ़ते हैं जो कि आप कंक्रीट के अंदर डाल सकते हैं। फिर इरिगेशन इंजीनियरिंग में उस पानी को पढ़ रहे हैं जिस पानी को आप खेती के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो उस पानी में अगर सेडिमेंट्स आएंगे तो सेडिमेंट अगर अच्छे हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए, न्यूट्रिएंट्स हैं उसमें, तो वो हमारे लिए अच्छा हो जाता है। अगर ऐसे हैं सॉल्ट्स हैं जो प्लांट की ग्रोथ को इनहिबिट कर देंगे, उसको रोक देंगे, तो अच्छे नहीं हैं। तो बस इतनी सी चीज़ है इसकी। कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट की बात करें तो C Q upon Q minus C U minus R effective से इसे हम डिनोट करते हैं, जिसके अंदर सी एस जो आपका है वो सैलिनिटी कंसंट्रेशन है सॉइल की, सी कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट है, क्यू आपके पास अमाउंट ऑफ वाटर कितना सप्लाई किया गया, C U consumptive use of water यानी कि प्लांट जो अपनी इवेपो ट्रांसपीरेशन नीड्स के लिए जो पानी लेता है वो कंजम्पटिव यूज। आर इफेक्टिव का मतलब इफेक्टिव रेनफॉल जो है वो इसमें कंसीडर करते हैं आप। चलें आगे बढ़ते हैं फटाफट। आपको याद क्या क्या रखना है, low, medium, high, very high. Low saline water, medium saline water, high saline water या वेरी हाई सेलाइन वाटर। अगर electrical conductivity, electrical conductivity less than 250 है तो उसे लो सेलाइन वाटर कहेंगे। 250 से लेकर के 750 के बीच में है तो मीडियम सेलाइन वाटर कहा जाएगा। 750 से 2250 है तो उसे हाई सेलाइन वाटर कहेंगे हम। अगर ग्रेटर देन 2250 है तो उसे वेरी हाई सेलाइन वाटर कहेंगे। So low saline, low, medium, high, very high. 250 से कम, 250 से 750, 750 से 2250 एंड ग्रेटर देन 2250, ये वैल्यूज आपको एज इट इज याद रखनी है। फिर आते हैं sodium absorption ratio. Sodium absorption ratio याद रखना है। सोडियम का कंसंट्रेशन मोल्स पर लीटर में एक्सप्रेस किया जाएगा। सोडियम का concentration divided by root of calcium plus magnesium by 2, या ये कह लीजिए कैल्शियम मैग्नीशियम का एवरेज का रूट लेना है। Sodium upon root of average of calcium and magnesium concentration, तो ये सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशियो कहलाता है। वैल्यूज इसकी भी आपको याद रखनी पड़ेंगी। लो सोडियम वाटर वो होगा जिसकी SAR value, sodium absorption ratio value 0 to 10 होगी, 10 टू 18, फिर 18 to 26, greater than 26। Low, medium, high, very high. एक बार जल्दी से याद करिए, 0 to 10, 10 to 18, 18 to 26 and greater than 26। Low, medium, high, very high sodium water. Sodium absorption ratio रहेगा 0 to 10, 10 to 18, 18 to 26, greater than 26। ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। सॉइल मॉइस्चर की बात करें तो सॉइल मॉइस्चर जो प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए यूटिलाइज करेगा, जो सॉइल के अंदर प्रेजेंट होगा वो सॉइल मॉइस्चर है हमारे पास। अब सॉइल सॉइल के अंदर प्रेजेंट होते हैं वॉइड्स, खाली जगह। खाली जगह छोटे साइज की भी हो सकती है जिसे कैपिलरी वॉइड कहते हैं, बड़े साइज की भी हो सकती है जिसे हम ग्रेविटी वॉइड्स कहते हैं। ग्रेविटी वॉइड्स में पानी जो रुकता है वो टेम्परेरी या कुछ समय के लिए रुकता है, जैसे ही उसे खाली जगह मिलती है वो वहां से निकल जाता है। तो ग्रेविटी वाले वॉइड्स बाद में खाली रह जाते हैं, लगभग एक सौ दिन, एक से दो दिन बाद वो खाली रह जाते हैं, जिससे कि वो हेल्प भी करते हैं हमारी, वहां पर एरेशन प्रॉपर मेंटेन रहेगा, वेंटिलेशन रहेगा वहां पर, तो वो हेल्प भी करेंगे। कैपिलरी वॉइड छोटे साइज के वॉइड्स होते हैं जिनमें कैपिलरी टेंशन के कारण वाटर रिटेन हो जाता है ग्रेविटी के एक्शन के अगेंस्ट भी, तो वो सॉइल पानी को होल्ड करके रख लेती है अपने कैपिलरी वॉइड्स के अंदर ग्रेविटी के अगेंस्ट भी। तो प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए जो पानी एक्चुअल में यूटिलाइज करता है मोस्ट ऑफ द टाइम वो कौन सा है, कैपिलरी वॉइड्स ही है। तो अवेलेबल वाटर के फॉर्म में हम जिसे जानेंगे तो वो क्या है, कैपिलरी वॉइड्स ही हैं। जैसे अगर हम बात करें हमारा दोस्त और हमारे माता पिता, क्या हम हमारे दोस्त के ऊपर हमेशा रिलाई कर सकते हैं कि वो हमारा पालन पोषण कर देगा, हमें खिला पिला देगा? चार महीनों में एक बार कभी कोई समोसा खिला देने का मतलब ये थोड़ी ना है कि वही हमें पाल रहा है।
बोलता तो यूं ही है लेकिन कर तो नहीं रहा वो, कौन कर रहा है? हमारे माता पिता ही कर रहे हैं। इसी तरीके से हम उन्हें बोलेंगे फिर कि हम किस पे डिपेंडेंट है, ऑलवेज अवेलेबल हमारे पास कौन है, हमारे पेरेंट्स अवेलेबल है ऑलवेज। उसी तरीके से प्लांट के लिए जो पेरेंट है, मेन जो पानी प्रोवाइड कर रहा है वो कौन कर रहा है? कैपिलरी वॉइड्स कर रहे हैं। तो कैपिलरी वॉइड वाला पानी ही प्लांट कहेगा कि ये अवेलेबल वाटर है मेरे लिए तो, और नॉन कैपिलरी वॉइड या ग्रेविटी वाले वॉइड्स के अंदर एरेशन रहेगा वहां। अब ऐसी सॉइल जिसके अंदर सिर्फ कैपिलरी वॉइड हो, क्या वो हमारे लिए हेल्पफुल है? नहीं, प्लांट को एयर नहीं मिल पाएगी, उसके अंदर एरेशन प्रॉपर नहीं होगा। क्या ऐसी सॉइल जरूरी है जिसके अंदर कैपिलरी वॉइड हो ही ना? वो भी नहीं, क्योंकि फिर पानी नहीं रुकेगा उसमें, उस सॉइल में पानी नहीं रुकेगा तो प्लांट क्या यूटिलाइजेशन करेगा उसका। तो इसीलिए हमें ऐसी सॉइल चाहिए जिसमें कैपिलरी वॉइड भी हो, नॉन कैपिलरी वॉइड भी हो। जैसे हमारी लाइफ में हमें पेरेंट्स भी चाहिए, हमें दोस्त भी चाहिए, कभी हमें घर का खाना भी चाहिए और दोस्त की पार्टी जो है वो भी चाहिए होती है। चलो ये बात हो गई आइडियल सॉइल की हमारी। अब कुछ मित्रों से आपके क्या रिश्ते हैं हम इस पे नहीं जाना चाहेंगे, वो मित्र आपके हैं, आप उन्हें जैसा सम्मान देना चाहें वैसा सम्मान और उस सम्मान देख सकते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल वाटर की बात करते हैं तो तीन तरीके से सॉइल के वाटर को क्लासीफाई करते हैं। ग्रेविटी वाला पानी, ये प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए यूटिलाइज नहीं कर पाएगा। आप एक है लैंडलॉर्ड हैं, खेत खरीद रखे हैं आपने बहुत सारे, तो अब आप क्या कर रहे हैं, आप उसके अंदर पानी प्रोवाइड कर रहे हैं अपने प्लांट्स को। तो वो पानी जो आपको अभी दिख रहा है, पूरा खेत पानी से भरा हुआ है, उसमें सारे वॉइड्स थे, कैपिलरी वॉइड्स भी थे, ग्रेविटी वॉइड्स भी थे। तो ग्रेविटी वाला पानी तो निकल जाएगा उसमें से, एक दो तीन के अंदर, एक दो दिन के अंदर वो वहाँ से निकल जाएगा, या एक से तीन दिन के अंदर निकल जाएगा। प्लांट के लिए हमेशा अवेलेबल वो नहीं रहेगा। तो ये ग्रेविटी वाटर था। कैपिलरी वाटर हमेशा प्लांट के पास अवेलेबल रहेगा कैपिलरीज के अंदर, तो इसीलिए इसे अवेलेबल वाटर के नाम से भी हम जानते हैं, और प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए ये हमेशा यूज कर सकता है। देन आता है हाइग्रोस्कोपिक वाटर। हाइग्रोस्कोपिक वाटर मित्र की धनराशि के बराबर है। मित्र के पास जितनी धनराशि है तो सही, लेकिन वो आपके कभी काम नहीं आ सकती। इसी प्रकार से सॉइल क्या कह रही है कि मेरे पास पानी है तो सही, लेकिन मैं ये पानी तो तुम्हें नहीं दूंगी। तो hygroscopic water, available water, hygroscopic water present है सॉइल के अंदर, लेकिन प्लांट उसे एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएगा कभी भी। तो हाइग्रोस्कोपिक वाटर क्या प्लांट की ग्रोथ के लिए हेल्पफुल है? नहीं है। कौन सा पानी हेल्पफुल है, कौन सा अवेलेबल है? कैपिलरी वाटर ही हमेशा उसके पास अवेलेबल है। सॉइल मॉइस्चर टेंशन क्या होता है? प्लांट को कितना फोर्स लगाना पड़ रहा है उस वाटर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ये सॉइल मॉइस्चर टेंशन है। जैसे आपकी सॉइल मॉइस्चर टेंशन क्या होती है, कितना जोर लगाना पड़ रहा है, कितना ब्लैकमेल करना पड़ रहा है, कितना मजाक उड़ाना पड़ रहा है आपके मित्र का, जिससे कि वो हमें पार्टी दे दे, ट्रीट दे दे।
तो वैसे ही soil moisture tension, soil moisture tension है कि कितना फोर्स लगाना पड़ रहा है पर यूनिट एरिया प्लांट को, जिससे कि वो सॉइल से वाटर एक्सट्रैक्ट कर पाए। अब अगर खूब सारा पानी प्रेजेंट है तो प्लांट को इतना ज़्यादा जोर नहीं आएगा, इतनी ज़्यादा फोर्स नहीं लगानी पड़ेगी उस पानी को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो सॉइल मॉइस्चर टेंशन जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है मॉइस्चर कंटेंट के। जितना ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट अवेलेबल होगा उतना ही कम फोर्स लगाना पड़ेगा सॉइल को, उतना ही कम फोर्स लगाना पड़ेगा प्लांट को उस सॉइल से वाटर एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो ये तो बात हो गई हमारी सॉइल मॉइस्चर टेंशन की। फिर उसके बाद आते हैं हमारे पास कि अगर सॉइल मॉइस्चर टेंशन हमें पता हो तो हम क्या कर सकते हैं। सॉइल मॉइस्चर टेंशन अगर हमें पता लग जाए तो हम ये बता पाएंगे कि इस सॉइल के अंदर इस वक्त कितना मॉइस्चर प्रेजेंट है, इनको हम रिलेट कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली हम उसको इरिगेट कर सकते हैं। सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस की हम बात करें तो सॉइल मॉइस्चर स्ट्रेस एसएमटी से डिनोट कर रहे हैं हम इसे। It is sum of soil moisture tension and osmotic pressure, इन दोनों का जो सम होता है soil moisture stress, soil moisture tension plus osmotic pressure का सम होता है। सर इतने कंजूस दोस्त मत बनाइए, ये जो कंजूस दोस्त होते हैं यही आपकी उम्र भर सहायता करेंगे, सहायता ना करे तो भी साथ देंगे आपका। और बाकी जो दोस्त होते हैं कंजूस, जो नहीं दिखते हैं, जो बहुत खर्च करने वाले दिखते हैं, वो आप इमेजिन कर लीजिए कि बेवजह आकर के अगर आप पर खर्च कर रहे हैं तो आपसे क्या चाहते होंगे। जैसे ही प्रोफेशनल लाइफ में आप एंटर कर जाएंगे तो आपके दोस्त जो हैं वो सारे फिल्टर आउट हो जाते हैं या फिर over a period of time हो ही जाते हैं। तो जितने पुराने आपके दोस्त होंगे उतना ही बढ़िया है आपके लिए। चलें आगे बढ़ते हैं। कुछ कुछ बेसिक सी चीज़ें जो आपको याद रखनी होंगी वो क्या है। सबसे पहले सॉइल प्रेजेंट थी, सॉइल के आसपास वो वाला पानी प्रेजेंट था जो सॉइल ने एकदम टाइटली बाउंड करके रख रखा है, जिसे हाइग्रोस्कोपिक वाटर कहते हैं, और वो वाटर प्लांट एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। उससे ऊपर जो पानी होगा वो कैपिलरी वाले वॉइड्स में होगा, वो प्लांट एक्सट्रैक्ट कर सकता है, तो उस वाटर को कहते हैं अवेलेबल मॉइस्चर। और उससे ऊपर जो पानी प्रेजेंट होगा, अगर सारे के सारे कैपिलरी वाले वॉइड्स भरे हुए हैं तो हम कह देंगे कि सॉइल अपनी फील्ड कैपेसिटी पे है, सॉइल अपनी फील्ड कैपेसिटी पे है। अब अगर ग्रेविटी वाले वॉइड्स भी भर जाए तो सॉइल में जितने भी वॉइड्स थे अब सारे भर चुके, ग्रेविटी भर चुके, कैपिलरी वॉइड्स भर चुके, तो अब हम कह देंगे ये सॉइल क्या हो गई है, सैचुरेट हो गई है। तो वो सैचुरेशन कैपेसिटी पे है। सॉइल थी, हाइग्रोस्कोपिक वाटर नहीं यूज कर सकता प्लांट। इससे ऊपर जो मॉइस्चर प्रेजेंट है कैपिलरी वॉइड्स में वो उसके लिए अवेलेबल है। उससे ऊपर की बात करें तो ग्रेविटी वाटर आ जाता है आपके पास। इस अवेलेबल मॉइस्चर कंटेंट का लगभग 75% हम ऐसा कहते हैं कि रेडिली अवेलेबल है। ये क्या है, रेडिली अवेलेबल है।
So this is known as readily available moisture content. तो आप क्या चाहेंगे, जैसे हमारे घर वाले हमारे लिए क्या करते हैं, सुबह खाना खाया आपने, फिर शाम के वक्त आपको एकदम बहुत जोर की भूख कभी कभार लगती होगी, लेकिन यूजुअल डेज में क्या होता है आपको इतनी भूख लगी नहीं है, उससे पहले ही वो आपको भोजन प्रदान कर देते हैं। तो वैसे ही प्लांट है, प्लांट के अंदर मॉइस्चर कंटेंट हमने परमानेंट विल्टिंग पॉइंट मतलब वो पॉइंट जब अब मॉइस्चर नहीं है प्लांट के पास सफिशिएंट, वो मुरझाना शुरू कर रहा है, विल्ट हो रहे हैं उसके पत्ते, तो उस वक्त क्या करेंगे आप इसे फिर से फील्ड कैपेसिटी पे पहुंचा देंगे। जब फील्ड कैपेसिटी पे पहुंचा देंगे तो ये मॉइस्चर धीरे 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 प्लांट यूज करेगा या डिप्लीट होना शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही इस ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट पे पहुंचेगा, हम वेट नहीं करेंगे कि वो प्लांट तड़पने लग जाए पानी के लिए एकदम तब उसे प्रोवाइड करें, नहीं, हम ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक पानी गिरते ही वापस से इसे रिचार्ज कर देंगे, वापस से इसे फील्ड कैपेसिटी पे ले जाएंगे। तो ये कुछ बेसिक बेसिक टर्म्स आती हैं। सैचुरेशन कैपेसिटी मतलब सारे वॉइड्स भर चुके हैं, ग्रेविटी वाले भी और कैपिलरी वाले भी। उसके बाद फील्ड कैपेसिटी, अगर आपने सारे के सारे कैपिलरी वॉइड्स या अवेलेबल वाटर वाले सारे वॉइड्स भर दिए हैं तो कहेंगे वो फील्ड जो है वो अपनी कैपेसिटी पे, फील्ड कैपेसिटी पे है। देन आते हैं विल्टिंग पॉइंट या परमानेंट विल्टिंग पॉइंट, वो मॉइस्चर कंटेंट जब प्लांट के पास अब सफिशिएंट वाटर नहीं है अपनी ग्रोथ के लिए, उसके लीव्स विल्ट करने लग गए, वो मुरझाना शुरू कर रहा है, तो परमानेंट विल्टिंग पॉइंट आ गया उसका। सॉइल मॉइस्चर टेंशन, जब सारे के सारे वॉइड्स भरे हुए हैं तो जीरो ही होगी ऑब्वियसली, प्लांट को कोई एफर्ट नहीं लगाना पड़ रहा वाटर को यूज करने के लिए, डायरेक्टली अवेलेबल है। वन टू टेन, वन बाई टेन से लेकर के वन बाई थ्री तक अगर हो तो हम कहेंगे ये सैचुरेशन कैपेसिटी पे है। सॉरी, सैचुरेशन पे तो हम ऑलरेडी कह चुके कि जीरो। फील्ड कैपेसिटी पे वन बाई टेन से लेके वन बाई थ्री एटीएम अगर है तो फील्ड कैपेसिटी पे है। देन आते हैं हमारे पास कि अगर सेवन टू थर्टी टू है तो परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पे है, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पे वो सॉइल है। अवेलेबल मॉइस्चर कंटेंट वो रेंज ऑफ मॉइस्चर है जो प्लांट अपनी ग्रोथ के लिए यूटिलाइज करता है, और इसका 75% यूजुअली वो पोर्शन है जो रेडिली अवेलेबल होगा, इजीली एक्सेसिबल होगा। क्वेश्चन के अंदर आपसे इस तरीके का क्वेश्चन भी पूछा गया है प्रीवियस एग्जाम के अंदर, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा गया है जिसमें आपसे पूछा है कि ये डायग्राम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। ये डायग्राम जो आपको दिखाई दे रहा है ये डायग्राम रिप्रेजेंट कर रहा है फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन को, कि सबसे पहले मान लिया कि डे वन पे जब प्लांट को पहली बार आपने पानी दिया वो फील्ड कैपेसिटी तक का दे दिया, फिर धीरे धीरे over a period of time जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे मॉइस्चर उसका डिप्लीट हुआ, जैसे ही ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट के बराबर आया फिर से आपने इसे पानी दे दिया, फील्ड कैपेसिटी तक पहुंचा दिया, फिर ये धीरे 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 रिड्यूस हुआ, फिर से आपने इसे इरिगेट कर दिया, फिर धीरे धीरे रिड्यूस हुआ, फिर से इरिगेट कर दिया। तो ये जो ड्यूरेशन है लेट से टेन डेज, हर दस दिन बाद ऐसा हो रहा है, तो ये ग्राफ शो कर रहा है कि टेन डेज में फिर से इसको पानी प्रोवाइड कर दिया जा रहा है। कितना? Field capacity minus permanent moisture, permanent sorry field capacity minus optimum moisture content जितना, इतना पानी आप इसे फिर से प्रोवाइड करते चले जा रहे हैं। ठीक है, यहां तक बात हो गई।
एक और डेफिनेशन आती है जिसे हम कहते हैं capillary potential. The force per unit area that must be exerted in order to extract water from the soil is known as capillary potential. फिर आते हैं सॉइल के अंदर जो डेफिशिएंसी है, मैक्सिमम से मैक्सिमम पानी कितना प्रोवाइड किया जा सकता है फील्ड कैपेसिटी के बराबर। प्रेजेंट में जो भी मॉइस्चर प्रेजेंट है और फील्ड कैपेसिटी, इन दोनों के बीच का डिफरेंस ही डेफिशिएंसी कहलाएगा। तो as of now what moisture exists, उसका और फील्ड कैपेसिटी का डिफरेंस जो है वही कहलाएगा कि कितनी डेफिशिएंसी एग्जिस्ट कर रही है। मॉइस्चर इक्विवेलेंट किसको बोल रहे हैं? मॉइस्चर इक्विवेलेंट कह रहे हैं कि 1000 जी के बराबर जब हम फोर्स लगा देते हैं, 1000 जी के बराबर जब हम फोर्स लगा देते हैं वाटर के ऊपर, सॉरी सॉइल के ऊपर, तब वो कितना वाटर होल्ड करके रख सकती है, इसे हम क्या कहते हैं? मॉइस्चर इक्विवेलेंट कहते हैं। So it is defined as percentage of moisture retained in 10 mm thick saturated sample of soil when subjected to a centrifugal force of 1000 G for a period of 30 minutes. तो इससे हम ये डिनोट कर सकते हैं, ये बता सकते हैं कि फील्ड कैपेसिटी कैसी है उस सॉइल की, कितना वाटर को होल्ड करके वो रख सकती है अपने कैपिलरी वॉइड्स के अंदर। वन थर्ड एटमॉस्फेयर टेस्ट भी हम कर सकते हैं, जिसके अंदर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के वन थर्ड के बराबर हम सॉइल के ऊपर स्ट्रेस लगाएंगे, जिससे कि हम ये, जिससे कि उसके अंदर जो मॉइस्चर है वो कितना लूज हो रहा है, कितना वाटर उसमें से बाहर निकल रहा है अगर हम उसे एक पोरस प्लेट के ऊपर रख देते हैं। तो ये भी एक तरीका हो सकता है डिनोट करने का कि सॉइल की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कैसी है या फील्ड कैपेसिटी कैसी है। देन आते हैं depth of water in root zone. ये एक छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला है जिससे हम कन्वर्ट कर सकते हैं कि अगर फील्ड में से सारा का सारा पानी, प्लांट के आसपास का पानी, प्लांट की जो रूट जोन डेप्थ है उसका सारा पानी एक्सट्रैक्ट करके एक सिमिलर ए एरिया के फील्ड में डाल दें तो कितनी डेप्थ ऑफ वाटर हमें मिलेगी। तो वो small d depth of water is equal to gamma d upon gamma W into capital D into जिस मॉइस्चर कंटेंट को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं। आप फील्ड कैपेसिटी वाले मॉइस्चर कंटेंट को कन्वर्ट करना चाहते हैं in terms of depth of water, आप परमानेंट विल्टिंग पॉइंट वाले मॉइस्चर कंटेंट को, कोई भी मॉइस्चर कंटेंट परसेंटेज में कोई भी वैल्यू रखिए मॉइस्चर कंटेंट की और यहाँ पर डेप्थ ऑफ वाटर की टर्म्स में वो वैल्यू आ जाएगी, तो इसका आपको यूटिलाइजेशन करना पड़ सकता है न्यूमेरिकल के अंदर। देन आते हैं depth of water held in root zone के अंदर। नेक्स्ट पोर्शन आपसे ये पूछ ले अवेलेबल वाटर बताओ, तो अवेलेबल वाटर क्या होता है? Field capacity minus permanent wilting point, तो वहां से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। क्वेश्चंस इस सेशन में हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि अभी यूट्यूब के ऊपर ही जो हमारा Irrigation Engineering सेशन हुआ था उसके अंदर हमने सारे क्वेश्चंस किए हैं। अगर आप उनको भी देखना चाहते हैं तो उनको भी देख सकते हैं, इसी चैनल के ऊपर आपको प्लेलिस्ट के अंदर वो दिख जाएंगे। इस सेशन में सेम क्वेश्चन, सिमिलर क्वेश्चन दोबारा हम इसीलिए रिपीट नहीं कर रहे हैं ताकि हम बस इस सेशन में रिवाइज कर लें व्हाट इज एक्चुअली इंपॉर्टेंट, उस पर अच्छे से फोकस कर लें। वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप के अंदर अगर हम बात करें तो वाटर रिक्वायरमेंट में दो बेसिक टर्म आती है, बेस पीरियड, फर्स्ट वाटरिंग से लास्ट वाटरिंग का जो ड्यूरेशन होता है वो कहलाता है बेस पीरियड। और जब क्रॉप को बीज बोया जाएगा और जब फसल को काट लिया जाएगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसे कहते हैं क्रॉप पीरियड। यूजुअली ये टर्म इंटरचेंज भी कर ली जाती है और इनको इक्वल भी मान लिया जाता है, लेकिन फंडामेंटल डेफिनेशन ये है, आपको बता दिया गया है। देन आते हैं डेल्टा, जो डेप्थ ऑफ वाटर आप प्रोवाइड करते हैं एंटायर बेस पीरियड के दौरान किसी भी फील्ड में किसी प्लांट को या क्रॉप को, तो वो कहलाती है डेल्टा। ये डेप्थ ऑफ वाटर है। ड्यूटी है कि कितना एरिया इरिगेट कर दिया आपने। ड्यूटी का फॉर्मूला आपको याद रखना है, एरिया बाय डिस्चार्ज। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि आपको एरिया बता देगा कि 100 हेक्टेयर का एरिया है, डिस्चार्ज प्रोवाइड किया जा रहा है उसे 2 क्यूमेक, तो ये बताएं ड्यूटी कितनी है, तो 100 बाई 2 प्रोवाइड करना है आपको सिंपली, हेक्टेयर पर क्यूमेक में ये वैल्यू आ जाएगी। देन आते हैं हमारे पास ड्यूटी कहाँ पे ज़्यादा होती है, ड्यूटी कहाँ पर ज़्यादा होती है। जैसे जैसे कैनाल से फील्ड में हम जाते हैं तो ड्यूटी बढ़ती चली जाती है, फील्ड में ड्यूटी ज़्यादा होती है, कैनाल के पास ड्यूटी कम होती है। बेस पीरियड और कोर पीरियड में डिफरेंस क्या है? कोर पीरियड वो पीरियड है जिस दौरान सबसे ज़्यादा वाटर प्रोवाइड किया जा रहा है, उस पर्टिकुलर ड्यूरेशन को कोर पीरियड कह रहे हैं। बेस पीरियड मतलब सारा पानी जो भी आप प्रोवाइड कर रहे हैं फर्स्ट से लेकर के लास्ट तक। डन, आगे बढ़ते हैं। Next duty delta base period के बीच में रिलेशनशिप जो है वो है duty into delta is equal to 8.64 base period. याद रखना है इसमें कि ड्यूटी की वैल्यू आप हेक्टेयर पर क्यूमेक में पुट करेंगे, डेल्टा की वैल्यू मीटर्स में पुट करेंगे और बेस पीरियड को डेज में ही पुट करेंगे अगर आप 8.64 का फॉर्मूला यूज कर रहे हैं। हम कोई और फार्मूला नहीं याद करते हैं, हम सिर्फ एक ही याद करते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। आप 864 को लेकर के भी फार्मूला बना सकते हैं, 0.864 का भी बना सकते हैं, कैसे भी बना सकते हैं, लेकिन हम उन सब टर्म्स में नहीं जा रहे हैं, बिल्कुल बेसिक टर्म्स जिससे कम से कम कंफ्यूजन हो एग्जाम में। तो duty into delta equals to 8.64 base period, base period की वैल्यू डेज में पुट करेंगे, ड्यूटी की वैल्यू हेक्टेयर पर क्यूमेक, डेल्टा मीटर में पुट किया जाएगा। कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती हैं जिनको हम हमारे पर्सनल यूज के लिए या हमारा जो कैटल है, लाइव स्टॉक है, जो भी पेट्स हैं घर में हमने जो भी पालतू रखे हुए हैं, उनको खिलाने के लिए नहीं यूज कर रहे हैं, मार्केट में सेल करने के लिए हम उसको, उन क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं, वो कैश क्रॉप्स कहलाती हैं। जैसे कि कॉफ़ी हो गया, कोकोआ हो गया, tea, sugar cane, cotton etcetera. कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड डेफिनेशन है, ये याद करना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको लगता है कि हाँ हमारे बहुत नंबर आ जाएंगे, एक दो नंबर से कोई खास फर्क हमें नहीं पड़ेगा, तो ये सारी टर्म्स मत याद कीजिएगा। लेकिन अगर इच्छा है थोड़ा सा टाइम अपने बिजी SCHEDULE में से निकल जाए कहीं से भी, तो इन टर्म्स को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, एक दो नंबर के तो क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे। क्रॉप रेशो या खरीफ रबी रेशो, इस टर्म के अंदर क्लियरली पहली चीज़ तो डिफाइन की जानी चाहिए कि क्रॉप रेशो में हम बता क्या रहे हैं। हम area irrigated in kharif to rabi बता रहे हैं या रबी टू खरीफ बता रहे हैं। So kharif to rabi crop ratio in general हम कंसीडर करते हैं, but it should be clearly mentioned कि क्रॉप रेशो क्या है। क्रॉप रेशो हमने खरीफ टू रबी रेशो ऐसा बोलना ज़्यादा बेटर है, तो खुद ही ये बता रहा है खरीफ टू रबी रेशो है। पेलियो इरिगेशन क्या होती है? पेलियो इरिगेशन यानी कि पहली इरिगेशन खरीफ टू रबी याद रख सकते हैं। पेलियो इरिगेशन पहली वाटरिंग जब बीज बोया जाएगा उससे पहले ही आप प्रोवाइड करते हैं, वो क्या कहलाती है? पेलियो इरिगेशन कहलाती है। It is done to make area suitable for sowing at it as it becomes very dry. Soil के अंदर सफिशिएंट मॉइस्चर आ जाए, वो सॉफ्ट हो जाए, इतनी स्टिफ ना रहे, बीज उसके अंदर जाए तो वहाँ पे proper nutrition condition already available हो उसके ग्रो करने के लिए। Core watering, core depth, core period. Core watering जो होती है, जो पहली स्टार्टिंग की जो पानी प्रोवाइड किया जाता है, जो सबसे जब प्लांट कुछ सेंटीमीटर हाई ग्रो कर जाता है तब जो पहला पानी प्रोवाइड किया जाता है और सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में किया जाता है जो, वो कोर वाटरिंग कहलाता है। जिस ड्यूरेशन में ये प्रोवाइड किया जाता है उसे कोर पीरियड कहते हैं हम, और जितना डेप्थ प्रोवाइड कर रहे हैं वो कोर डेप्थ कहलाता है। फिर आते हैं कैपेसिटी फैक्टर। कैपेसिटी फैक्टर है कि आपने तो कैनाल को डिज़ाइन किया था, वो आपने तो कैनाल को डिज़ाइन किया था लेट से 100 यूनिट या 100 क्यूमेक के लिए आपने इसे डिज़ाइन किया था, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम। आपने अगर इसे 100 क्यूमेक के लिए डिज़ाइन किया और एक्चुअल में ये फ्लो कर रही है 60 क्यूमेक की, तो कैपेसिटी फैक्टर का मतलब है कि कितना इसकी कैपेसिटी थी और एक्चुअल में कितना ही इसमें फ्लो कर रहा है, तो वो हो जाएगा आपका 60 अपॉन हंड्रेड, यानी कि 0.6 वैल्यू इसकी आ जाएगी। कैपेसिटी फैक्टर जनरली हम कंसिडर कितना करते हैं, खरीफ सीजन के दौरान 0.9 से 0.95, रबी के दौरान 0.6 से लेके 0.7 कंसीडर करते हैं। तो ये तो बात आ गई कैपेसिटी फैक्टर की। अब क्वेश्चन में यूज़ क्या आएगा? क्वेश्चन में यूज़ ये आएगा कि एक क्रॉप है, एक कैनाल चल रही है, कैनाल चलती है 15 दिन और उसका कैपेसिटी फैक्टर है 0.6, तो आपको पता चल जाएगा कि 15 दिन वो भले ही चली लेकिन उसका 0.6 टाइम्स ही इफेक्टिवली वाटर यूज़ हो पाएगा, क्योंकि इतनी ही भरी हुई वो चल रही थी। ये कैपेसिटी फैक्टर है। A canal was designed for a full supply discharge of 60 cumec. The average supply discharge in the canal is 40 cumec. The capacity factor is, average supply कितना किया जा रहा है? 40 किया जा रहा है। डिजाइन किसके लिए किया था? 60 के लिए किया था, तो 40 बाई 60 आ जाएगा आपके पास वैल्यू, 0.67 आ जाएगा, ठीक है।
कंफ्यूजन क्लियर कर दीजिए क्रॉप रेशो का। क्रॉप रेशो का कंफ्यूजन आपको इसीलिए है क्योंकि आपने कुछ किताबों में देख लिया होगा दोस्त, किसी किताब में कुछ दे रखा है, किसी किताब में कुछ दे रखा है। रेशो ही है, रेशो डिफाइन करने के लिए। वैसे खरीफ टू रबी आप यूज़ कर सकते हैं इसे, लेकिन जब भी कोई बोलेगा, अगर एग्जामिनर है तो उसे क्लियरली बताना चाहिए जहां पे भी वो क्वेश्चन में यूज़ कर रहा है। नेक्स्ट, फुल सप्लाई कोफिशिएंट क्या है? फुल सप्लाई कोफिशिएंट है area to be irrigated divided by design full supply discharge at the canal head. इसे कहते हैं हम full supply coefficient, area to be irrigated divided by design full supply discharge at the canal head. The number of hectares irrigable per cumec of canal capacity at its head is known as full supply coefficient. इस तरीके का क्वेश्चन इससे रिलेटेड डायरेक्टली एग्जाम में पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं, देन आते हैं टाइम फैक्टर। टाइम फैक्टर का मतलब क्या है? कितने दिन इरिगेशन आपको चाहिए। आपका प्लांट की रिक्वायरमेंट थी कि तीन महीने पानी चाहिए, लेकिन कैनाल एक्चुअल में दो महीने ही चली, तो वो आपका टाइम फैक्टर हो जाएगा। जितने दिन आपको पानी चाहिए था उसमें से कितने दिन पानी चली है, तो इसे हम टाइम फैक्टर के थ्रू बताते हैं। So number of days canal has actually run divided by number of days of irrigation period. अब आपको अगर बोल दे कि आपके क्रॉप की रिक्वायरमेंट थी, आपके क्रॉप की तो रिक्वायरमेंट थी तीन महीने की, आपको दो महीने ही पानी मिला, तो टाइम फैक्टर कितना हुआ, टू बाई थ्री हो गया। फिर उसमें से भी अब कैनाल हंड्रेड क्यूमैक उसकी कैपेसिटी थी, डिज़ाइन डिस्चार्ज था उसका, और सिक्सटी क्यूमैक ही उसमें आ रहा है, तो फिर से उसमें सिक्सटी परसेंट ही यूटिलाइजेशन हुआ। तो अकॉर्डिंगली अगर आपसे पूछे कि कितना वाटर आपको मिलेगा, तो आप कर पाएंगे ना कि two third of the time वो रन की है, उसमें से भी सिक्सटी परसेंट ही पानी आ रहा है, तो टू थर्ड टाइम रन की है, उसका भी सिक्सटी परसेंट यूटिलाइज कर पाएंगे, तो उसकी वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, एक्स के बराबर होनी चाहिए। तो ऐसे कुछ करके कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना पानी दिया जाए जिसका टू थर्ड। ऐसे कर लीजिए, मान लीजिए किसी क्रॉप की रिक्वायरमेंट आपको दे देगा, यहाँ पे है क्रॉप की रिक्वायरमेंट, तो क्रॉप की रिक्वायरमेंट कितनी हो, x का टू थर्ड ले लें और फिर उसका सिक्सटी परसेंट ले लें, वो that should be equal to crop requirement, ऐसे समझ लीजिए चाहे तो। डन। उसके बाद आते हैं हमारे पास क्रॉप कैलेंडर। क्रॉप कैलेंडर एक कैलेंडर होता है या एक टूल होता है जिसके अंदर क्रॉप्स के बारे में जानकारी दी रहती है कि कौन से रीजन में, इंडिया में कौन से एरिया के अंदर, किस स्टेट के अंदर कौन सा क्रॉप किस समय से किस समय आप किस समय आप सो कर सकते हैं, किस समय हार्वेस्ट कर सकते हैं, इसकी जानकारी इसके अंदर रहती है। ग्रॉस कमांड एरिया कहलाता है किसी भी इरिगेशन प्रोजेक्ट के अंतर्गत जितना भी एरिया आता है वो ग्रॉस कमांड एरिया है। अब उस एरिया के अंदर से अगर आप बिल्डिंग्स हटा दें, रास्ते हटा दें, वाटर बॉडीज हटा दें, मतलब जहाँ जहाँ खेती नहीं हो सकती है वो सारे एरिया अगर आप हटा दें तो जो बच गया जहाँ पर खेती एक्चुअल में हो सकती है वो कहलाता है कल्चरेबल कमांड एरिया या कल्टीवेबल एरिया वो कहलाता है। So cultivable command area is that portion of gross command area which is cultivable and it denotes the area on which actual cultivation is done. तो जब भी आपको डेटा नहीं दिया हुआ होगा तो ग्रॉस कमांड एरिया का कितना परसेंट कंसीडर कर लेते हैं आप, 80% आप कंसीडर कर लेते हैं as culturable command area. Intensity of irrigation होता है कि आपके कल्चरेबल कमांड एरिया का कितना परसेंट समर में इरिगेट हुआ, कितना परसेंट विंटर में इरिगेट हुआ। आपके पास 100 हेक्टेयर कल्टीवेबल लैंड थी, लेट से 120 टोटल लैंड थी किसी इरिगेशन प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो आ रही थी, उसमें से 100 हेक्टेयर कल्टीवेबल है, कल्चरेबल है। उस 100 हेक्टेयर का अगर 70 हेक्टेयर समर्स में इरिगेट हो पाता है, विंटर्स में अगर 90 इरिगेट हो पाता है, तो 70% हुआ समर में, 90% इरिगेट हुआ कहाँ पर, विंटर्स में, तो 70 प्लस 90, 160% इरिगेट हो रहा है ओवरऑल वो। तो इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन अगर एनुअल पूछा जाए तो समर में कितना परसेंट, विंटर में कितना परसेंट, दोनों ऐड करने हैं आपको। अगर सीजनल पूछा जाए तो जिस सीजन की पूछ रहा है उसमें कितना परसेंट इरिगेट हुआ वो बताना है आपको। परसेंटेज ऑफ इरिगेशन एरिया किसका बताना है, कल्चरेबल कमांड एरिया का ही आपको बताना है। थंबनेल चेंज हो गया है, ठीक है, इरिगेशन का थंबनेल है। जस्ट वन मिनट, थंबनेल कहाँ है surveying का, ध्यान से पढ़ें आप, ध्यान से देखें।
ग्रॉस कमांड एरिया का मतलब किसी भी इरिगेशन प्रोजेक्ट के अंदर कितना एरिया आ रहा है, किसी भी कैनाल के अंदर कितना एरिया टोटल आ रहा है, वो ग्रॉस कमांड एरिया है। उस एरिया में से एक्चुअल में कितने एरिया पर खेती हो रही है वो कल्चरेबल कमांड एरिया। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है वो अभी तक लाइक कर सकते हैं। ग्रॉस में टोटल एरिया आ रहा है जो भी किसी प्रोजेक्ट के अंतर्गत आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये हो गई इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन। क्या intensity of irrigation greater than 100 हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, ऐसा ही स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है। देन आते हैं एफिशिएंसी के ऊपर। एफिशिएंसी किस किस प्रकार की हो सकती है? वाटर कन्वीनियंस एफिशिएंसी, सोर्स से कितना पानी छोड़ा गया था फील्ड तक एक्चुअल में कितना पहुंचा, तो फील्ड में जो पहुंचा डिवाइडेड बाय सोर्स से जितना पानी छोड़ा गया वो क्या कहलाएगा? Conveyance efficiency. यहां से 100 बातें आपको बताई गई एग्जाम से रिलेटेड और आपने उसकी 100 में से 80 याद कर ली, तो आपकी एफिशिएंसी क्या है? 80 है। 80% of what was delivered to you. Similarly कितना पानी कन्वे किया गया था, लोकेशन ए यानी कि सोर्स से भेजा गया था फील्ड तक, तो कितना एक्चुअल में पहुंचा, वो कन्वीनियंस एफिशिएंसी है 80%। 2 cumec of water is pumped into a farm distribution system. Out of this 0.8 is delivered to the delivered to a turnout. What is the conveyance efficiency? 2 cumec दिया गया था, 0.8 ही पहुंचा, तो एफिशिएंसी कितनी है? सर थोड़ा डिटेल्स में बताएं। डिटेल्स में बताएंगे तो पूरा सब्जेक्ट ही पढ़ना होगा ना दोस्त। जब रिवाइज कर रहे हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं, एग्जाम के एक महीने के अंदर पढ़ रहे हैं और सारे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं और एक दिन में एक सेशन के अंदर एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो दोस्त थोड़ा सा तो हमें उसी हिसाब से चलना होगा। और यकीन माने ये डिटेल्स में ही है, अगर हमने थोड़ा बहुत पहले पढ़ रखा है तो। 40%। Next, water application efficiency. Application efficiency का मतलब कितना एक्चुअल में अप्लाई हो पाया, फील्ड में कितना पानी पहुंचा और प्लांट की रूट तक कितना पानी पहुंचा एक्चुअल में। तो वाटर कितना फील्ड तक पहुंचा था। सर आपके लेक्चर के अलावा और क्या करना होगा? पढ़ाई, सेल्फ स्टडी, क्वेश्चंस, एसएससी के पीवाईक्यूज, वो सारे जब हो जाएं तो उनमें से वो वाले जो आपसे नहीं हुए थे और जो एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है वो फिर से करने हैं। वो जब हो जाएं तो इंजीनियरिंग सर्विसेज के इजी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने हैं और डेली बेसिस पे शॉर्ट नोट्स पढ़ने ही पढ़ने हैं। मेरे प्यारे मित्रों, मान लीजिए उस क्षण को अपने दिमाग में लाएं जब कल एग्ज़ाम है, तो एक थॉट ज़रूर आएगा आपके दिमाग में कि बस दो दिन और मिल जाते ना तो पता नहीं क्या कर देता मैं। तो वो दो दिन से भी ज़्यादा समय है आपके पास अभी। ये वाला थॉट हर किसी के दिमाग में आता है, हर किसी में से स्पेशली किसके दिमाग में, जिसको पता है कि मैं केपेबल हूँ, लेकिन मैंने कुछ आलस किए, मैंने कुछ छोटी छोटी लग्जरी ले ली अपने फ़ोन में, एकदम स्क्रॉल कर लिया, थोड़ा सो लिया, दोस्तों से बतिया लिया, बाहर घूम लिया, एक्स वाई जी। तो ये सब मैंने टाइम छोटा छोटा कहीं ना कहीं वेस्ट किया था, लेकिन उस टाइम को मैं यूटिलाइज कर सकता था और अब भी मैं केपेबल हूँ कि दो दिन दे दो तो मैं पता नहीं क्या कर जाऊँगा। तो वो दो दिन से ज़्यादा समय अभी है, अपनी शक्तियों को पहचानो आप और पढ़ लीजिए इन चीज़ों को। जो दोस्त नए हैं जिन्हें ये लग रहा है कि मेरे को तो कुछ भी नहीं आता था और मैं पहली बार ये सेशन देख रहा हूँ, तो भी जितनी चीज़ें बताई जा रही हैं वो पढ़ लीजिए। टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अगर ये भी कर लेंगे तो अच्छा स्कोर कर जाएंगे, और नहीं तो एक सम्मानजनक स्कोर आ सकता है जिसमें आप पेपर वन तो क्लियर कर लेंगे। चलें, बात कर रहे थे एप्लीकेशन एफिशिएंसी की। तो एप्लीकेशन एफिशिएंसी का मतलब खेत में पानी आपने कितना दिया और कितना एक्चुअल में वहाँ स्टोर हो पाया। क्या फील्ड में जितना भी पानी प्रेजेंट है सारा का सारा as it is plant use कर लेगा क्या? नहीं यूज कर पाएगा। तो वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी हम यहाँ पर बता रहे हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन है, देखें जल्दी से। सर हमारा स्टेट का एग्जाम भी है, किस पे ज़्यादा फोकस करें? स्टेट के एग्जाम के अंदर अगर सीट्स अच्छी हैं, वैकेंसी अच्छी हैं, और ऑब्वियसली फिर पोस्टिंग तो स्टेट के अंदर ही रहेगी, डिपार्टमेंट अच्छा है तो कर लीजिए, फिर स्टेट के अकॉर्डिंग जा सकते हैं अगर वैकेंसी वहाँ पर ज़्यादा है तो। स्टेट का जीके अगर आ रहा है तो वो आपका अच्छा होना चाहिए। तो सारी कंडीशंस देखिएगा आप। और एग्ज़ाम दोनों देने हैं, एग्ज़ाम तो दोनों ही देने हैं, बस सिर्फ और सिर्फ आप जो नॉन टेक वाला पोर्शन है उसको करस्पॉन्डिंगली एक्ट कर सकते हैं कि यहाँ स्टेट के अकॉर्डिंग पढ़ लेंगे। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ स्टेट के एग्ज़ाम के अंदर सिविल इंजीनियरिंग कुछ अलग ही आएगी, यहाँ पे कुछ अलग ही आएगी।
हाँ जी, शुक्रिया आप सभी दोस्तों को। क्वेश्चन का आंसर नहीं बताया अभी तक आपने। क्वेश्चन के अंदर क्या दे रखा है आपको, 12 मीटर क्यूब पर सेकंड की रेट से पानी प्रोवाइड किया जा रहा है thirty two, zero point three two kilometre square के एरिया के अंदर 4 घंटों के लिए। तो आपको ये बताना है कि अगर 0.4 मीटर डेप्थ ऑफ वाटर वहां पर प्रेजेंट है तो एप्लीकेशन एफिशिएंसी क्या होगी। वाटर कितना स्टोर हुआ है, 0.4 मीटर क्यूब, कितना प्रोवाइड किया गया था 0. पॉइंट, क्वेश्चन दोबारा रीड करते हैं। 12 मीटर क्यूब पर सेकंड की रेट से पानी प्रोवाइड किया है आपने 0.32 किलोमीटर स्क्वायर फील्ड एरिया में 4 घंटों में। तो जब एक सेकंड में इतना पानी प्रोवाइड हो रहा है तो 4 घंटों में कितना प्रोवाइड हो जाएगा वो कैलकुलेट कर सकते हैं, कैलकुलेट किया जा सकता है। 12 मीटर क्यूब एक सेकंड में हो रहा है तो 12 मीटर क्यूब इंटू एक घंटे में कितने, 4 घंटे में कितने सेकंड्स होते हैं उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, इतना पानी आपके पास आ चुका है। The soil measurement in the field done after irrigation showed that 0.4 meter of water has been stored in the root zone. The water application efficiency, water की application efficiency कितनी है? तो सिंपली आपको यहाँ पर पुट कर देना है 0.4 यहाँ पर इतना प्रोवाइड किया गया 12 मीटर क्यूब पर सेकेंड के रेट से कितने एरिया पे, तो ये डेप्थ ऑफ वाटर में हमने कन्वर्ट कर लिया। आई रिपीट वंस अगेन, हमने कहा कि रूट जोन में 0.4 मीटर पानी प्रोवाइड किया गया, कितना पानी दिया गया, 12 मीटर क्यूब दिया गया एक सेकंड में, तो 4 घंटे और एक घंटे में 60 इंटू सिक्सटी सेकेंड, तो इतना पानी प्रोवाइड किया गया मीटर क्यूब में। ऊपर यूनिट क्या है मीटर में, तो डिवाइड बाय एरिया कर दीजिए 0.32। अब ये आपके पास किस में है, किलोमीटर स्क्वायर के अंदर है, एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं तो ये इतना मीटर स्क्वायर हो जाएगा। ये वैल्यू फाइनली आपकी मीटर में आ गई, नीचे वाली, ऊपर वाली भी मीटर में कैलकुलेट कर लेंगे एफिशिएंसी। तो ये एप्लीकेशन एफिशिएंसी। फिर आती है water use efficiency. Water use efficiency का मतलब कि कितना पानी फील्ड में दिया गया, कितना प्लांट ने कंजम्पटिवली यूज किया, वो वाटर यूज एफिशिएंसी है। Then comes water storage efficiency. तो water stored in the root zone with respect to उसके अंदर मैक्सिमम कितना स्टोरेज आ सकता था या फील्ड कैपेसिटी तक का मॉइस्चर कंटेंट, ये आपको लिखना है। Then duty of water at the outlet is known as outlet factor. ये सिंपल सा definition based question outlet factor से रिलेटेड ये आपसे पूछता है। आगे बढ़ेंगे, कंजम्पटिव यूज क्या होता है। आपका प्यारा प्लांट दो तरीके से पानी को यूज करता है, अब ऐसा सा कुछ प्लांट है आपका फेवरेट प्लांट, अब ये पानी कैसे यूज़ करेगा, जो ग्राउंड के अंदर यहाँ पानी प्रेजेंट है उस पानी को अपने रूट से एक्सट्रैक्ट करेगा, ऊपर ले जाएगा, लीव्स के थ्रू यूज़ करेगा और यहाँ से भी इवेपोरेट हो जाएगा। तो ये ट्रांसपीरेशन का प्रोसेस कहलाता है और इवेपोरेशन हो रहा है तो इवेपो ट्रांसपीरेशन, कुछ इवेपोरेशन यहाँ से प्लांट के साइड से भी हो रहा है। तो इस ओवरऑल वाटर की रिक्वायरमेंट को बोलते हैं कंजम्पटिव यूज, जिसके अंदर इवेपो ट्रांसपीरेशन होता है। देन आता है टेम्परेचर, जितना ज़्यादा होगा उतना ही पानी ज़्यादा यूटिलाइज होगा। विंड वेलोसिटी होगी तो पानी ज़्यादा यूटिलाइज होगा, ह्यूमिडिटी अगर ज़्यादा होगी तो पानी कम यूटिलाइज होगा, डे लाइट आवर्स अगर ज़्यादा होंगे तो पानी ज़्यादा यूटिलाइज होगा, सनलाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी तो पानी ज़्यादा यूटिलाइज होगा, टाइप ऑफ क्रॉप अगर ज़्यादा वाटर डिमांडिंग होगा तो ज़्यादा यूटिलाइज होगा, सॉइल में से मॉइस्चर जितनी जल्दी डिप्लीट होगा उतना ही यहाँ पर कंजम्पटिव यूज़ आपका ज़्यादा रहेगा। अगर हम वैसे बात करें इवेपोरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इवेपोरेशन अगर पानी सॉइल में से जल्दी से डिप्लीट कर गया, जल्दी जल्दी खत्म हो गया, तो, तो वो इतना कंजम्पटिवली यूज़ नहीं कर पाएगा, फिर उसका कंजम्पटिव यूज़ कम हो जाएगा। अगर पर्टिकुलरली इस चीज़ का कह रहे हैं कि सॉइल में से मॉइस्चर डिप्लीट होने का मतलब वो नीचे की तरफ परकोलेट कर गया, अगर सॉइल में से डिप्लीट हो रहा है इन फॉर्म ऑफ इवेपोरेशन तो, तो वो इवेपोट्रांसपीरेशन के अंदर कंसीडर कर सकता है। 8 अक्टूबर को अपना दिमाग रेंट पर दे दीजिएगा प्लीज़। आपने अपना रेंट पर नहीं दिया होता तो आज आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, समय से उसका इस्तेमाल कर लेते, थोड़ी साफ सफाई रखते तो बढ़िया काम कर रहा होता आज। और क्या करेंगे मेरे दिमाग का, आपको क्या पता मेरे दिमाग में क्या क्या चल रहा है, एग्ज़ाम दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे आप उस दिमाग से। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे, पोटेंशियल इवेपोट्रांसपीरेशन। पोटेंशियल इवेपोट्रांसपीरेशन का मतलब कि अगर मैक्सिमम से मैक्सिमम पानी अवेलेबल है, आसपास खूब सारा पानी अवेलेबल है, तो इवेपोट्रांसपीरेशन उस वक्त जो होगा वो कहलाएगा पोटेंशियल इवेपोट्रांसपीरेशन। एक्चुअल ट्रांसपीरेशन का मतलब है कि किसी भी स्टेट में कितना भी मॉइस्चर कंटेंट जो प्रेजेंट है, तब जो इवेपोट्रांसपीरेशन हो रहा है that is actual evapotranspiration. So capillary water is large in case of clay, so if water content is below field capacity तो भी आप यहाँ पर कैपिलरी वॉइड्स जो होंगे वो ज़्यादा होंगे, तो प्लांट इजीली पानी को यूज़ कर पाएगा इवेपोट्रांसपीरेशन के लिए, तो उसका एक्चुअल इवेपोट्रांसपीरेशन पोटेंशियल के लगभग बराबर ही होता है।
चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं इरिगेशन रिक्वायरमेंट के ऊपर। इरिगेशन रिक्वायरमेंट में प्लांट आया, ठीक है। अब प्लांट कैसा है, एक नादान इंजीनियरिंग छात्र की तरह है। प्लांट से पूछा जा रहा है, जैसे घर वाले आपसे पूछते हैं कि कितने पैसे चाहिए, बाहर जा रहे हो, पढ़ने जा रहे हो, कितने पैसे चाहिए। तो प्लांट क्या कह रहा है कि मुझे तो ज़्यादा ज़्यादा नहीं चाहिए, ज़्यादा ज़रूरतें थोड़ी ना है मेरी। क्या ज़रूरतें हैं, मुझे तो मेरे कंजम्पटिव इरिगेशन के लिए चाहिए, कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट चाहिए। तो कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट क्या है, जितना मुझे मेरे कंजम्पटिव यूज़ के लिए यानी कि इवेपोट्रांसपीरेशन के लिए पानी चाहिए वो, और उसमें से कम ही दे दो आप, उतना पूरा मत दो, कम ही दे दो, क्योंकि कुछ तो बारिश से मिल जाएगा। तो कंजम्पटिव यूज़ माइनस कुछ बारिश से मिल जाएगा, तो इतनी मेरी कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट है। प्लांट क्या कह रहा है, मेरी कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट क्या है, जितना मुझे पानी चाहिए कंजम्पटिव यूज़ के लिए उसमें से कम ही दे दो, क्योंकि कुछ तो बारिश से मिल जाएगा, तो इरिगेशन से सिर्फ इतने की ज़रूरत है। हमने कहा चलो ठीक है, सी I R के बराबर प्रोवाइड कर देना कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट। प्लांट कहता है नहीं नहीं थोड़ा सा रुको, कौन से वाला और चाहिए, प्री सोइंग रिक्वायरमेंट का पानी भी तो चाहिए होगा कि जब प्लांट ग्रो करेगा उससे पहले भी तो कुछ मॉइस्चर वहाँ पर चाहिए होगा मुझे, तो वो प्री सोइंग रिक्वायरमेंट होगी। कुछ सॉल्ट्स प्रेजेंट है वहाँ पर, तो उन सॉल्ट्स को वॉश अवे करना है, लीचिंग रिक्वायरमेंट बोलते हैं। तो लीचिंग का मतलब दोनों टर्म्स में लिया जाता है, ज़्यादा पानी प्रोवाइड कर दिया, सॉइल के न्यूट्रिएंट्स भी धुल गए वहाँ से, तो वो भी लीचिंग है। अगर सॉल्ट्स जो आ गए, आपकी ज़मीन बंजर हो रही है अगर, या फिर उसके अंदर वाटर लॉगिंग की वजह से नीचे से सॉल्ट्स ऊपर आ गए थे वाटर के टॉप की सॉइल के अंदर, जो हमारी ये कह लीजिए फर्टाइल सॉइल थी, उसमें अगर आ गए सॉल्ट्स, तो लीचिंग के थ्रू हम उन सॉल्ट्स को वहाँ से हटा सकते हैं। तो प्लांट कह रहा है कि सी I R से काम थोड़ी ना चलेगा, वो तो मेरे यूज़ के लिए, लेकिन मेरे आसपास जो पानी पहले प्रेजेंट रहेगा मेरे स्वागत में, प्री सोइंग रिक्वायरमेंट वाला, लीचिंग रिक्वायरमेंट वाला, मेरी जगह जो है उसमें से सॉल्ट्स को आप हटाएंगे, तो उतना पानी चाहिए नेट इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर। तो हमने कहा चलो ठीक है, नेट इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर पानी दे दें। फिर वो कहते हैं नहीं नहीं, कौन सा पानी प्रोवाइड करो, आप ये भी तो देखो ना कि जो फील्ड पे पानी आएगा सारा का सारा मुझे थोड़ी ना मिलेगा, फील्ड पे जो भी पानी आएगा वो सारा का सारा मुझे थोड़ी ना मिलेगा, कुछ अप्लाई करने में लॉसेस भी तो हो जाएंगे। फील्ड पे जो पानी आया उसमें से जो मेरे आसपास तक पहुंचा, जो मैंने यूटिलाइज किया वो तो कम ही होगा। तो फील्ड इरिगेशन रिक्वायरमेंट देना, फील्ड इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर पानी प्रोवाइड करना। फिर हमने कहा ठीक है, फील्ड इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर पानी दे दें। वो कह रहा है नहीं नहीं अभी रुकें, कितना पानी देना, ग्रॉस इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर, क्योंकि जब कैनाल से पानी निकलेगा तो फिर वाटर कोर्स तक आएगा, वाटर कोर्स से फील्ड तक आएगा, वहाँ आते आते कुछ लॉसेज हो जाएंगे उसमें। तो इसीलिए कैनाल से ग्रॉस इरिगेशन रिक्वायरमेंट के बराबर पानी छोड़ देना, जिससे कि क्या हो, कुछ पानी कन्वेयंस का रास्ते में लॉस हो जाएगा, फिर फील्ड में जो पहुंचेगा उसमें से मुझ तक आने में या अप्लाई होने में कुछ और लॉस हो जाएगा, फिर उसमें से कुछ पानी यूटिलाइज होगा स्टार्टिंग में प्री सोइंग और लीचिंग रिक्वायरमेंट के लिए, फिर मैं ग्रो करना स्टार्ट करूंगा, तो फिर मेरी कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट के लिए चाहिए होगा, और उस कंजम्पटिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट में जितना मुझे चाहिए उससे थोड़ा कमी दे देना, क्योंकि कुछ तो बारिश से मिल जाएगा।
ठीक है, चलें आगे। ये बेसिक बेसिक सी बात है कि gross irrigation requirement, field irrigation requirement, net irrigation requirement, consumptive irrigation requirement और consumptive use. In an irrigated field the net irrigation requirement is 15 centimetre, application efficiency 80% है, वाटर कन्वेयंस एफिशिएंसी 60% है। What is the gross irrigation requirement? What is the gross irrigation requirement? कितना पानी छोड़ दिया जाए जिसका अगर 80% ही अप्लाई हो पा रहा है, 60% ही कन्वे हो पा रहा है, तो 60% किसका 60% और फिर उसका 80% मिल करके 15 सेंटीमीटर बनेगा। बताएं, 31.25 आ जाएगा, 31.25 सिंपल। नेक्स्ट आते हैं conjunctive use of water. Conjunctive use of water के अंदर जब आप ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर दोनों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कैनाल पानी का भी, कैनाल के पानी का भी यूज कर रहे हैं और आप ट्यूबवेल का भी यूज कर रहे हैं, तब आप इसे कहते हैं कि ये कंजंक्टिव यूज ऑफ वाटर है। कैनाल डिजाइन पे आ जाते हैं जल्दी से। कैनाल डिजाइन के अंदर रिजिड बाउंड्री चैनल्स वो चैनल होते हैं जो मिट्टी से नहीं बनी हुई है कैनाल, उसके अंदर आपने कंक्रीट की लाइनिंग कर रखी है, तो उसे रिजिड बाउंड्री चैनल कहते हैं। फिर आते हैं अनलाइंड या अर्दन कैनाल्स आती हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट है, उसके आसपास नेचुरल सॉइल अवेलेबल है या फिर वहां पर ग्रास, श्रब्स और ये सारी चीज़ें प्रेजेंट है, तो इन चैनल्स के अंदर वाटर फ्लो कर रहा है, तो वो अनलाइंड कैनाल्स हैं। अनलाइंड कैनाल्स के अंदर सीपेज ज़्यादा होगा, सिल्टिंग ज़्यादा होगी, स्काउरिंग ज़्यादा होगी और खूब सारा सेडिमेंट आएगा इस कैनाल के अंदर। देन अनलाइंड कैनाल्स के अंदर कुछ सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो रहे हैं, कुछ यहाँ से उठ करके जा रहे हैं, जिसके कारण इसका क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज होता चला जाता है, तो इसमें वेरी करता है क्रॉस सेक्शन एरिया की डेप्थ, विड्थ, ये सब चेंज होती है अनलाइंड कैनाल के अंदर। अनलाइंड कैनाल फर्दर दो टाइप्स की हो सकती हैं। अलूवियल कैनाल्स, अलूवियल कैनाल्स वो कैनाल्स है जहां पर रिवर से सेडिमेंट्स आ रहा है। The alluvial soil, soils are incoherent silty soils which can be easily scoured as well as deposited. कुछ आकर के डिपॉजिट होंगे, कुछ यहाँ से उठती चली जाएंगी। नॉन अलूवियल कैनाल्स जो होती हैं, these canals are constructed through hard soils और disintegrated rocks. Since the canal surface is hard, scouring normally does not occur and hence the velocity in these canals is high. तो रॉक्स में या पत्थर के थ्रू इन्हें हमने बनाया होता है। दो प्रकार की थ्योरी आती है, कैनेडी की थ्योरी, लेसी की थ्योरी। कैनेडी की थ्योरी के अकॉर्डिंग जो आपके कैनाल का बेड है उसके बेड से एडीज जनरेट होती हैं, जिन एडीज के कारण वो जो सेडिमेंट पार्टिकल है वो सस्पेंशन में है, वो नीचे सेटल नहीं हो रहा है। कैनेडी ने कहा कि साइड से कोई भी एडीज जनरेट नहीं हो रही है, ये कैनेडी ने बोल दिया।
सो सिल्ट सस्पेंशन जो पार्टिकल है वो अपना वेट उसका डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, एडी फोर्सेज उसकी ऊपर तरफ, ऊपर की डायरेक्शन में लग रही है, जिसकी वजह से वो सस्पेंडेड फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये कैनेडी ने बोला। मेन मेन जो बातें हैं जो एग्जाम में आपसे पूछी जाती हैं, कैनेडी ने कहा कि एक क्रिटिकल वेलोसिटी होती है, जिस क्रिटिकल वेलोसिटी पर अगर कैनाल में पानी फ्लो करेगा तो ना तो सिल्ट के पार्टिकल्स आके सेटल होंगे, ना वहां से उठ करके जाएंगे, तो सिल्टिंग और स्काउलिंग दोनों हट जाएगी। तो कैनेडी ने कहा कि तब वो चैनल स्टेबल रहेगा। अब वो जो वेलोसिटी बताई वो 0.55 M Y raise to the power 0.64, जहां पर एम एक फैक्टर है, क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो है, जिसकी वैल्यू डिपेंड करती है टाइप ऑफ सॉइल पे। लेस देन 1 होता है अगर आप बात करें फाइन सॉइल की, ग्रेटर देन 1 होता है कोर्स सॉइल के लिए। वाई डेप्थ ऑफ वाटर है, ये हिट एंड ट्रायल मेथड है जिसके अंदर सबसे पहले ट्रायल डेप्थ अज्यूम की जाती है। अब बहुत ही बड़ा सुकून है आपके लिए कि मेंस या डिस्क्रिप्टिव वाला पेपर जो है वो हट गया, अब ऑब्जेक्टिव आ गया। जब डिस्क्रिप्टिव हुआ करता था लास्ट ईयर तक तो फिर ये वाली वैल्यूज़ भी याद करनी होती थी आपको कि कितना डिस्चार्ज है, फिर उसके अकॉर्डिंग ट्रायल डेप्थ कितनी अज्यूम करें। कुछ क्वेश्चन में डायरेक्टली भी दे देता था कि इतनी अज्यूम करके स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन खुद भी याद रखना होता था आपको। तो ट्रायल डेप्थ आप अज्यूम करेंगे, फिर उस डेप्थ को इसमें पुट करेंगे, वेलोसिटी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, इस वेलोसिटी के हिसाब से कितना एरिया चाहिए होगा वो कैलकुलेट करेंगे, फिर जो आपका एरिया आया उसमें साइड स्लोप अज्यूम करके आप डायमेंशंस बताएंगे। यहाँ पे डायमेंशंस बता देने के बाद फिर आप यहाँ पर एरिया ऑफ फ्लो और wetted perimeter hydraulic radius calculate करेंगे। हाइड्रोलिक रेडियस कैलकुलेट करने के बाद मैनिंग या चेजी के फार्मूला से आप वेलोसिटी कैलकुलेट करेंगे। फिर जो हमारी शुरू में कैनेडी के फार्मूला के थ्रू जो वेलोसिटी आई थी उसको इसके साथ कंपेयर करेंगे, और अगर वैल्यूज़ वेरी करती हैं तो फिर से नई ट्रायल डेप्थ अज्यूम करके फिर से ये प्रोसेस रिपीट करेंगे। तो ये था कैनेडी की थ्योरी। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या कि कैनेडी ने ये अज्यूम किया कि बेड से ही एडीज फॉर्म हो रही हैं। दूसरा कैनेडी की क्रिटिकल वेलोसिटी का फार्मूला आपको याद रखना है। मैनिंग चेजी फार्मूला ये तो आपको याद होते ही हैं, ये थोड़े मुश्किल फार्मूला है। जो बिल्कुल आसान सा, छोटा सा, प्यारा सा फार्मूला है वो आपको ये कटर्स वेलोसिटी कोफिशिएंट का फार्मूला याद रखना है। 23 plus 0.00155 by S plus 1 by N divided by 1 plus फिर से ब्रैकेट में 23 plus 0.00155 by S into N by root R. तो ये फॉर्मूला याद रख सकते हैं। हो सकता है ऑब्जेक्टिव में एज इट इज़ ये फॉर्मूला दिया हुआ हो और यहाँ पर ये ब्रैकेट के अंदर की टर्म को वो x लिख दे कि what is x in this formula. चलें आगे नेक्स्ट, फिर नई ट्रायल डेप्थ अज्यूम करनी होती है।
गैरेट्स डायग्राम जो है वो कैनाल के डिज़ाइन के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, जिनमें कि बहुत सारी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस अवॉइड हो जाती हैं। गैरेट्स डायग्राम के थ्रू आप चैनल्स को डिज़ाइन कर सकते हैं। कैनेडी की थ्योरी के ड्रॉबैक क्या है? कैनेडी ने कहा कि सिर्फ बेस से एडी जनरेट हो रही है, जबकि एडीज साइड से भी जनरेट होती हैं। कैनेडी ने कटर की इक्वेशन का इस्तेमाल किया तो कटर के ड्रॉबैक्स भी इसके अंदर आ गए। इसमें हिट एंड ट्रायल मेथड है, कोई एज सच वेल डिफाइंड आप यूँ कह लीजिए कि कोई मेथड नहीं है। हिट एंड ट्रायल मेथड पे ये बेस था। सिल्ट कंसंट्रेशन के बारे में नहीं बताया गया, सिल्ट के चार्ज के बारे में नहीं बताया गया, तो काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर आर्बिट्रेरी थी, यानी कि जो एम की वैल्यू थी क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो, वो भी बिना कोई प्रॉपर रीजन के सेलेक्ट कर ली गई थी। तो ये सारे कैनेडी के ड्रॉबैक हैं। लेसी आए, लेसी ने क्या कहा? लेसी ने बोलना शुरू किया कि बेड और साइड्स जो हैं उनसे दोनों से एडीज जनरेट हो रही हैं। तो पहले तो उन्होंने ये बोला। दूसरी बात लेसी ने क्या कही कि स्टेबल या फिर जिसे हम कहते हैं कि चैनल रिजाइम है, चैनल रिजाइम कंडीशन में है, स्टेबल कंडीशन में है। तो कैनेडी ने तो ये कहा था कि जब किसी चैनल के अंदर सिल्टिंग और स्काउरिंग ना हो तो वो रिजाइम में है, वो स्टेबल चैनल है। लेकिन लेसी ने कहा कि ये सही डेफिनेशन नहीं है, मैं कुछ और बताता हूँ, मैं कुछ नया बताता हूँ। आपके इस थ्योरी के अंदर आपने जो थ्योरी दी उसमें काफ़ी ड्रॉबैक्स हैं, इनको हम कंसीडर करके फिर तीन टाइप के रिजाइम कंसीडर करते हैं। तीन टाइप के रिजाइम बताए, पहला ट्रू रिजाइम, फिर इनिशियल रिजाइम, फिर फाइनल रिजाइम कंडीशन। तो ट्रू रिजाइम कंडीशन ने लेसी ने कहा कि कोई कैनाल तब स्टेबल कहलाएगी जब उसका डिस्चार्ज कांस्टेंट रहेगा, जब उसके अंदर फ्लो यूनिफॉर्म रहेगा, जब उसका सिल्ट की क्वांटिटी, सिल्ट का अमाउंट कितना आ रहा है उसके अंदर और सिल्ट पार्टिकल का साइज कितना आ रहा है उसके अंदर, वो कांस्टेंट रहेगा। जब कैनाल जो है वो ऐसे मीडियम में फ्लो कर रही है कि जितना अमाउंट आकर के सेटल हो रहा है उतना ही वहां से उठ करके जा रहा है, जितना अमाउंट आकर के सेटल हो रहा है उतना ही वहां से उठ करके जा रहा है। तो ये सारी सिचुएशन जब हो जाएगी तब उसे बोलेंगे कि कैनाल अपने ट्रू रिजाइम में है, ट्रू रिजाइम कंडीशन उसने ऑब्टेन कर ली है। जब लेसी ने इतनी सारी थ्योरेटिकल बातें, इतनी सारी आइडियल प्यारी प्यारी बातें बोल दी तो ऑब्वियस है कि ये रियल सिचुएशन में तो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इसे फिर भी नाम दिया गया कि अगर ऐसी सिचुएशन हो तो इसे ट्रू रिजाइम कंडीशन बोलेंगे। दूसरी आते हैं इनिशियल रिजाइम कंडीशन। ये रिजाइम कंडीशंस किसकी बात हो रही है? आपने क्या किया है, अर्दन कैनाल में पानी को फ्लो करा दिया है, तो क्या वो इनिशियली वो अर्दन कैनाल एकदम स्टेबल हो जाएगी? नहीं होगी स्टेबल। उसके अंदर क्या होगा, जब पानी बह रहा है तो पानी के कारण उसका बेड स्लोप चेंज होगा, कहीं सेडिमेंट डिपॉजिट होंगे, कहीं से स्काउरिंग हो जाएगी, कहीं पे साइड स्लोप जो है वो भी चेंज हो सकते हैं, ओवरऑल कैनाल का क्रॉस सेक्शन चेंज होगा, तो धीरे धीरे करके वो स्टेबिलिटी की तरफ जाएगी। तो इसमें हम कह रहे हैं कि इनिशियल रिजाइम कंडीशन कौन सी है? इनिशियल रिजाइम कंडीशन वो कंडीशन है जब only bed of the channel varies, सिर्फ और सिर्फ बेड जो है चैनल का वो चेंज हो रहा है, तो हम इसे बोल देते हैं इनिशियल रिजाइम कंडीशन है। इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर आप ये कह सकते हैं if a channel is excavated with smaller width and flatter bed slope, छोटी विड्थ है, फ्लैटर बेड स्लोप है, then as the flow takes place in channel, bed slope of the channel is increased due to deposition of silt on the bed to develop increased flow velocity. Hence the given discharge is allowed to flow through the channel of smaller width and sides of such channel are subjected to lateral restraint and could have scoured if the bank soil would have been in true alluvium. अगर इनके आसपास यहाँ पर अगर आपने चैनल की विड्थ तो कम कर दी, चैनल की विड्थ कम की, बेड जो है वो रिलेटिवली फ्लैट रखा, पीछे यानी कि अपस्ट्रीम साइड में सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो जाने के कारण अपने आप यहाँ पर बेड का जो स्लोप है वो चेंज हुआ, वाटर फ्लो करता रहेगा क्योंकि बेड के विड्थ आपने कम रखी और आसपास अगर ग्रास हुई, घास हुआ या अगर श्रब्स झाड़ियाँ ये सब हुई तो उनकी वजह से ये चैनल अपीयर हो सकता है रिजाइम कंडीशन में, स्टेबल लग सकता है यहाँ पर। तो ऐसे चैनल्स किस में कहलाते हैं? ट्रू रिजाइम कंडीशन में कहलाते हैं। तो लेसी के इनिशियल रिजाइम कंडीशन के अंदर भी थ्योरी उसकी वैलिड नहीं है। जब चैनल में इतनी उथल पुथल हो जाए कि उसका bed slope, depth of flow, width ये सारे चेंज हो करके अब ऐसे एडजस्ट हो गए हैं कि अब फर्दर चेंजेस उसमें नहीं हो रहे हैं, तब हम इसे कहते हैं कि ये अपने फाइनल रिजाइम कंडीशन में आ गई है। और अब ये जो चैनल बनता है, लेसी से यहाँ क्वेश्चन पूछता है कि अब ये जो चैनल बनता है ये कौन सी शेप का बनता है? ये सेमी इलिप्टिकल शेप का चैनल बनता है, लेकिन लेसी ने जो कैलकुलेशन की वो कैलकुलेशन ट्रेपेजॉइडल के अकॉर्डिंग की, तो ये भी वहाँ पर एक ड्रॉबैक बनता है। तो सेमी इलिप्टिकल चैनल था लेकिन कैलकुलेशन किसके अकॉर्डिंग की थी? ट्रेपेजॉइडल चैनल के अकॉर्डिंग की थी। अब लेसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें, question number one, 1.76 root D silt factor. Question number two, mean flow velocity Q F square upon one forty raise to the power one by six, two point five V square by F hydraulic mean radius या hydraulic depth, area of cross section, ये तो सिंपल है, ये वाली वैल्यू आपको याद रखनी है, ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला तीन, फिर उसके बाद फोर्थ फॉर्मूला। लेसी के अकॉर्डिंग 4.75 रूट क्यू, ये वेटेड पेरीमीटर आता है, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। One upon three three four zero F raise to the power five by three Q raise to the power one by six, ये आ जाता है आपके पास बेड स्लोप। तो मेन मेन बातें तो ये याद रखनी है आपको, पेपर वन के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये याद रखनी है। स्काउरिंग डेप्थ और ये बहुत कम चांस होते हैं पेपर वन के अंदर आपसे पूछने के। लेसी की थ्योरी के ड्रॉबैक की बात करें तो इलिप्टिकल शेप का वो चैनल था लेकिन उनकी कैलकुलेशन में ऐसा नहीं दिखा। Regime relations do not account for amount of sediment transported by flowing water. Characteristic of regime जो है उन्हें बहुत बेहतर तरीके से नहीं डिफाइन किया गया। लेसी और कैनेडी के बेसिक कंपैरिजन्स करें तो इसमें उन्होंने कहा, कैनेडी ने कहा कि सिर्फ बेड से एडी जनरेट हो रही है, लेसी ने कहा बेड और साइड से जनरेट हो रही है। कैनेडी ने कटर की इक्वेशन का इस्तेमाल किया, लेसी ने खुद की इक्वेशन जो है वो दी। फिर बेड स्लोप की इक्वेशन कैनेडी ने नहीं बताई लेकिन लेसी ने उसकी थ्योरी बताई।
तो ये बेसिक बेसिक से इनके डिफरेंसेस हैं। रिवर्स के टाइप्स की बात कर लेते हैं फटाफट से। River on the basis of, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, चार ऑप्शन दिए हुए होंगे और आपसे बोलेगा based on the variation of discharge in river, rivers can which out of the following is not a classification based on discharge. तो ऑप्शन ए होगा पेरिनियल, ऑप्शन बी होगा नॉन पेरिनियल, ऑप्शन सी होगा फ्लैशी, ऑप्शन डी होगा डिग्रेडिंग रिवर्स। तो आपको बताना है डिग्रेडिंग रिवर तो स्टेबिलिटी के हिसाब से उसका क्लासिफिकेशन है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। पेरिनियल रिवर्स वो रिवर होती हैं जो अपना वाटर का सोर्स रखती हैं कहाँ से, जो ग्लेशियर्स की आइस या स्नो मेल्ट हो रही है वहाँ से उसमें पानी आता है, तो हमेशा उस रिवर के अंदर वाटर फ्लो करता रहेगा। नॉन पेरिनियल रिवर्स वो रिवर हैं जो कि समर्स के टाइम पे सूख जाएंगी, मॉनसून के दौरान या बारिश के दौरान ही उन रिवर्स के अंदर डिस्चार्ज ज़्यादा आएगा। फ्लैशी रिवर्स वो रिवर्स हैं जिनमें आज एकदम बारिश हुई किसी कैचमेंट में तो उस पर्टिकुलर रिवर में पानी आ गया, दो तीन दिन में वो गायब हो गया वहां पर। तो ये फ्लैशी रिवर्स एकदम फ्लैश हुई, जैसे कैमरा की लाइट क्या होती है एकदम फ्लैश होती है, जलती हुई और बंद हो जाती है, तो वैसे ये फ्लैशी रिवर्स। नेक्स्ट आती है हमारे पास वर्जिन रिवर्स। तो ये रिवर्स ऐसी रिवर होती हैं जिनका पानी कुछ दूर तक चलते चलते ही इवेपोरेशन के कारण ही खत्म हो जाता है, तो ये rivers on the basis of discharge हमने बताई। देन आती है on the basis of stability. Stability के हिसाब से स्टेबल रिवर्स वो रिवर होती हैं जिनके क्रॉस सेक्शन में ज़्यादा वेरिएशन नहीं आते हैं। When the alignment of a river channel, उसका स्लोप हो या रिवर रिजाइम हो, वो स्टेबल हो relatively and show little variation, थोड़ा बहुत वेरिएशन तो आएगा ही। मान लीजिए इस साल जो बहुत ज़्यादा ऐसे रिवर्स होते हैं जो स्टेबल नहीं है, उनमें क्या होगा, इस साल अब क्रॉस सेक्शन आपको ऐसा दिख रहा है, फिर सेडिमेंट्स कुछ डिपॉजिट होते रहेंगे, कुछ हटते रहेंगे, बाद में आपको कैसा दिखा, ऐसा दिख गया, कुछ टाइम बाद आपको उसका ऐसा दिख गया, तो क्रॉस सेक्शन उसका चेंज होता रहेगा, सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो रहे हैं और कुछ सेडिमेंट्स वहां से हट रहे हैं। तो ये रिवर के स्टेबिलिटी के हिसाब से बता रहे हैं। तो पहला स्टेबल रिवर, दूसरा एग्रेडिंग। एग्रेडिंग रिवर्स वो रिवर होते हैं जिनके अंदर सेडिमेंट्स आकर के, अब एक ही रिवर के कंपोनेंट्स हैं, कहीं पे वो रिवर कैसी शो हो रही है, स्टेबल हो रही है, किसी लोकेशन पे जाके हो सकता है कि वहां पर वो एग्रेडिंग हो जाए, मतलब उस पर्टिकुलर लोकेशन में सेडिमेंट डिपॉजिट ज्यादा हो रहा है एज कंपेयर टू वहां से हट रहा है। फिर आती है डिग्रेडिंग, ऐसी रिवर जिनमें वाटर सेडिमेंट ज्यादा लेकर के जा रहा है वहां से, बजाय कि जितना डिपॉजिट कर रहा है, वो डिग्रेडिंग हो जाएंगे। नेक्स्ट आता है on the basis of location of reach. अगर माउंटेनियस रीजन में है रिवर तो वो माउंटेनियस रिवर कहलाएगी, फ्लड प्लेन्स में आ गई तो वो फ्लड प्लेन वाली रिवर्स कहलाएंगी, टाइडल जोन में चली गई मतलब सी के बिल्कुल पास चली गई, इतना पास में चली गई कि आपको वो रिवर कुछ दूर तक सी के अंदर भी जाती हुई नजर आ रही है, तो वो क्या है, टाइडल रिवर। सी के अंदर जाती हुई नजर आ रही है का मतलब कि जब सी का वाटर टाइड्स जो आएंगी सी की, वो टाइड्स रिवर के अंदर आ रही है, उस पर्टिकुलर स्ट्रीम या उस चैनल के अंदर आ रही हैं, तो आप उन्हें टाइडल रिवर्स कह देंगे। देन आती है डेल्टा रिवर। डेल्टा रीजन के अंदर जो रिवर्स रहती हैं, on the basis of their plan, plan मतलब टॉप व्यू से, जब आप हेलीकॉप्टर में बैठ करके इसे देखेंगे कि ये रिवर ऐसी कैसी दिख रही है, तो आपको जब ऐसी शेप की इस तरीके से मिएंडरिंग करती हुई, कर्व्स बनाती हुई रिवर दिख रही है, तो वो मिएंडरिंग रिवर्स होती हैं। मिएंडरिंग रिवर्स के अंदर जब वाटर फ्लो करेगा इन कर्व्स के अलॉन्ग, तो कहीं पर इरोजन होगा, कहीं पर सेडिमेंट डिपॉजिट्स होंगे। इन्हीं से ऑक्सबो लेक्स भी फॉर्म हो जाती है कि यहाँ से वाटर मान लीजिए कोई रास्ता बन गया तो वाटर सीधा सीधा जाना शुरू हो गया, तो ये इतना पानी यहाँ पर अलग से ट्रैप हो गया, ये अलग से इस तरफ लेक फॉर्म हो गई, तो ये मिएंडरिंग रिवर्स होते हैं। On the basis of top view, ऊपर से जो आप देख रहे हैं, so on the basis of top view अगर स्ट्रेट दिख रही है तो स्ट्रेट, मिएंडर करती हुई तो मिएंडर, और अगर जैसे आपके फेवरेट फिल्म स्टार्स जो युगांडा से होते हैं, उनके अगर आप हेयर स्टाइल आप देखेंगे तो वो कैसे दिखते हैं, ऐसे दिखते हैं, ब्रेड्स बना रखे होते हैं उन्होंने। तो ब्रेडेड रिवर जिसके अंदर आपको इस तरीके से बहुत सारे चैनल्स दिख रहे हैं, बीच बीच में सेडिमेंट्स डिपॉजिट हुए दिख रहे हैं, तो ये क्या होते हैं, ब्रेडेड रिवर्स होते हैं। तो टॉप व्यू से जैसी दिखाई दे रही है तो ये ब्रेडेड है। फिर आते हैं रिवर ट्रेनिंग के ऊपर। रिवर ट्रेनिंग किस वजह से करते हैं? फ्लड से प्रोटेक्ट करने के लिए, नेविगेशन पर्पसेज के लिए। मतलब आप पानी को इस तरीके से चैनलाइज कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं कि पानी से फ्लड ना आ जाए। जब भी कभी बहुत ज़्यादा बारिश होगी हेड रीच के अंदर या फिर माउंटेन से जब ज़्यादा पानी आ रहा है उस रिवर में और उस रीजन में भी ज़्यादा बारिश की वजह से आ रहा है, तो फ्लड से प्रोटेक्ट करने के लिए रिवर ट्रेनिंग कर रहे हैं। नेविगेशन पर्पसेज के लिए, मतलब अब रिवर के अंदर आप ये इंश्योर करवा रहे हैं कि सफिशिएंट डेप्थ अवेलेबल है, कोई भी व्हीकल या वाटर वाला व्हीकल, बोट, वेसल उसमें चल पाए, तो वो ट्रेनिंग फॉर डेप्थ भी कहलाता है। देन आते हैं सेडिमेंट कंट्रोल। अब आप रिवर ट्रेनिंग कर रहे हैं किस पर्पज से? इस पर्पज से कि सेडिमेंट को कंट्रोल कर पाएँ। सेडिमेंट्स जो हैं वो उसके अंदर ज़्यादा डिपॉजिट ना हो या ज़्यादा वहाँ से स्काउरिंग ना हो, तो इस टाइप की ट्रेनिंग को आप बोल देंगे कि मीन वाटर ट्रेनिंग है ये तो। फिर है गाइडिंग द फ्लो। अगर ऐसे हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स आप बना रहे हैं जिनके अंदर आपको पानी को ले करके आना है, जैसे आप अपने मित्र को घेर के लाते हैं ना कि चलो आज इसको दबोचते हैं, दो चार मित्र मिल जाते हैं और उसे तरह तरह की बातें बोल करके बहला फुसला के ले जाते हैं पिज़्ज़ा खिलाने, तो ये गाइडिंग द फ्लो। वैसे ही पानी को क्या कर रहे हैं आप, गाइड कर रहे हैं, चैनलाइज कर रहे हैं एक पर्टिकुलर सेगमेंट की तरफ। डन। फिर आते हैं कैनाल्स के ऊपर, जो नहर होती है। कैनाल्स एक ऐसा स्ट्रक्चर, एक ऐसा चैनल है जिसके थ्रू हम पानी एक जगह से दूसरी जगह लेकर के जाते हैं। एक जगह कौन सी, रिवर, दूसरी जगह कौन सी, फर्दर आगे बहुत सारी कैनाल्स या फिर एंड यूजर तक।
परमानेंट कैनाल वो कैनाल जिसमें कंटिन्यूस वाटर आएगा। इनंडेशन कैनाल वो कैनाल होती है कि अगर रिवर के अंदर कोई एक्सेस वाटर आ गया, फ्लडिंग सिचुएशन आ गई या मेन कैनाल में एक्सेस पानी आ गया, तो वो उस इनंडेशन कैनाल में प्रोवाइड कर दिया जाएगा जिससे कि मेन स्ट्रक्चर को नुकसान ना पहुंचे। इरिगेशन पर्पजेज के लिए जो कैनाल बनाई जाती है वो इरिगेशन कैनाल है। नेविगेशन के लिए जिनके थ्रू आप ट्रेवल कर पाएँ वो नेविगेशन वाली कैनाल होती हैं। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए कर रहे हैं तो वो पावर कैनाल कहलाती है। अगर एक कैनाल दूसरी कैनाल को फीड कर रही है, उसको जाकर के डिस्चार्ज कंट्रीब्यूट कर रही है, तो वो फीडर कैनाल कहलाती है। सबसे पहले आती है मेन कैनाल, मेन के आगे फर्दर ब्रांच आती है, ब्रांच के आगे मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, उसकी फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी और लास्ट में ये वाटर कोर्स जो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है ये आ जाता है। मेन कैनाल के अंदर डायरेक्ट इरिगेशन नहीं करते हैं, मेन कैनाल का काम है बाकी कैनाल्स तक पानी पहुंचाना। ब्रांच कैनाल जो है, branch canal further major distributary में और माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी में जाएंगी। ब्रांच कैनाल से भी रेयरली ही डायरेक्ट फील्ड्स को पानी प्रोवाइड किया जाता है, रेयर ही, रेयरली ही। मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी, इनसे पानी प्रोवाइड किया जा सकता है। इनकी अगर हम बात करें डिस्चार्जेस की, तो ब्रांच कैनाल का 5 metre cube per second discharge rate रहता है, इससे ज़्यादा रहता है। अगर 0.25 से लेके 5 रहता है तो मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी होती है। माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी के केस में 0.25 मीटर क्यूब पर सेकेंड से कम डिस्चार्ज रहता है और वाटर कोर्स खेत तक पानी लेकर के जा रहा है। तो ये मेन मेन बातें हैं। कैनाल आउटलेट क्या होता है? कैनाल आउटलेट होता है कैनाल से अब जो पानी वाटर कोर्स में जाएगा तो वो जो जंक्शन वाला पॉइंट है, ये इस तरफ आपको यहाँ पर कैनाल दिखाई दे रही है। अगर आप यहाँ पर चल करके कैनाल में जाएंगे तो यहाँ कैनाल के बैंक्स पे आप खड़े होंगे, ऊपर कैनाल है, तो कैनाल से पानी और इस तरफ ऐसे वाटर कोर्स आ रहा है, तो वाटर कोर्स में पानी जो आता है वो कैनाल आउटलेट की मदद से आता है। सो डिस्चार्ज थ्रू a outlet is usually less than 0.085 metre cube per second, इससे कम ही होता है। आउटलेट के टाइप्स कौन कौन से होते हैं? Non modular, semi modular, modular outlet. Non modular outlet में जो कैपेसिटी है वो डिपेंड करती है difference of water level in distributary and water course. इसके और इसके लेवल में डिफरेंस कितना है इस पे डिपेंड करेंगे non modular outlets. Semi modular का जो डिस्चार्ज है वो डिपेंड करेगा only on water level in distributary, और इसमें कितना लेवल है इस पे नहीं डिपेंड करेगा, यहाँ कितना है इस पे डिपेंड करेगा। मॉड्यूलर आउटलेट वो हैं जिनके अंदर डिस्चार्ज इंडिपेंडेंट होगा कि डिस्ट्रीब्यूटरी में कितना है और इस वाटर कोर्स में कितना है, वो एक फिक्स्ड अमाउंट का डिस्चार्ज हमेशा प्रोवाइड करता रहेगा। देन आते हैं delivery of water to farms. इसके अंदर आता है कि कंटिन्यूसली पानी देना है या फिर फ्री डिमांड सिस्टम है। कंटिन्यूसली मतलब हम कंटिन्यूसली पानी प्रोवाइड करते जा रहे हैं फील्ड में। फ्री डिमांड में मतलब जब फार्मर को ज़रूरत है तब वो पानी यूटिलाइज कर लेगा। रोटेशन डिलीवरी सिस्टम का मतलब सबकी बारी आपने बांध दी कि हाँ इस इस टाइम आपको मिलेगी, या फिर control demand system modified rotation जिसके अंदर आप प्रायोरिटी देंगे रोटेशन बेसिस को, लेकिन एक्चुअल डिलीवरी डिपेंड कर सकती है, एक्चुअल वाटर अवेलेबिलिटी और एक्चुअल डिमांड के करस्पॉन्डिंग वो डिपेंड कर जाएगी। तो ये जो पूरा मैनेजमेंट का सिस्टम होता है कि कब कितना पानी कहाँ पर पहुँचाना है, इसी को बोलते हैं वाराबंदी सिस्टम। इसी को क्या बोलते हैं? वाराबंदी सिस्टम बोलते हैं। जैसे एक मेन कैनाल है, उस मेन कैनाल में हमेशा पानी चलता रहेगा, फिर आपने फर्दर उसको डिवाइड कर दिया। एग्जाम्पल के तौर पर ले रहे हैं कि एक महीने ये पूरे महीने चलेगी, उस एक महीने में पंद्रह दिन इस ब्रांच कैनाल को, पंद्रह दिन इस इस ब्रांच कैनाल को पानी दिया जाएगा। फिर इन पंद्रह दिन में से कुछ दिन इसको, कुछ दिन इसको, या फिर पैरेलली भी चल सकते हैं depending upon discharge in this canal. तो फिर आगे फर्दर डिवाइड करते चले जा रहे हैं। फिर फील्ड तक पहुंचा तो फील्ड में भी आप बताते हैं कि हाँ जी जितने पर बीघा या पर आप उसको बोल सकते हैं पर किला जो होता है एरिया के अकॉर्डिंग कितना एरिया है उसके अकॉर्डिंग उसे टाइम अलॉट कर दिया जाता है कि इस दिन इस टाइम से इस टाइम आप पानी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये पूरा ओवरऑल जो सिस्टम है ये क्या कहलाता है? वाराबंदी सिस्टम कहलाता है। फिर आते हैं कैनाल हेडवर्क्स के ऊपर। कैनाल में पानी कैसे लाया जा सकता है? कैनाल में पानी लाया जा सकता है कुछ टेम्परेरी बैरियर्स बना करके। वियर का यूज़ करते हैं हम या बैराज का यूज़ करते हैं, मेनली वियर यूज़ होता है। तो रिवर के रास्ते में एक बैरियर बनाया हमने, एक मैसनरी दीवार बनाई जहां से अपस्ट्रीम साइड में पानी इकट्ठा होगा, फिर उसे डाइवर्ट करके हम ले जाएंगे कैनाल के अंदर। वियर तो बस एक मैसनरी बैरियर है, एक दीवार बनी हुई है पानी के रास्ते में। और जहां पर बात की जाए अगर बैराज की, तो बैराज गेटेड होता है, गेट्स लगे हुए होते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं हम कि कितना पानी इसके थ्रू जाए और कितना रुक जाए वहां पर। कैनाल हेडवर्क को कहाँ बनाएं? जब रिवर अपने हिली स्टेज में है, हिल्स से आ रही है, वहाँ पे नहीं बना सकते, वहाँ वेलोसिटी भी बहुत ज़्यादा होती है और इतना ज़्यादा वाटर एक्यूमुलेशन भी नहीं होता है। बोल्डर स्टेज की अगर हम बात करें तो बोल्डर स्टेज यानी कि जब हिल से थोड़ा सा आगे आ जाती है, बड़े बड़े पत्थर होते हैं जहाँ पर, वहाँ बना सकते हैं। फिर नेक्स्ट आती है हमारे पास एल्यूवियल स्टेज, तो एल्यूवियल स्टेज के अंदर भी हम बना सकते हैं। डेल्टा रीजन में जाएंगे तो ऑलरेडी आप मीन सी लेवल के पास पहुंच चुके हैं, इतना हेड ऑफ वाटर आपके पास अवेलेबल नहीं होगा और मतलब सी लेवल तक आप पहुंच के फिर वहां से कैनाल वापस ऊपर लेकर के आए हाइट पे, तो पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए एलुवियल स्टेज में आप लगा सकते हैं या बोल्डरी स्टेज में आप लगा सकते हैं। कौन कौन से कंपोनेंट्स आपको किसी डाइवर्जन हेडवर्क के अंदर देखने को मिलते हैं? इन कंपोनेंट में आते हैं सबसे पहले वियर, एक मैसनरी बैरियर है। इस वियर के थ्रू आप पानी रोकेंगे। इस पूरे वियर को आपने रिवर के रास्ते में लगा दिया, इधर से पानी आ रहा था, यहाँ आपने एक बैरियर बना दिया, वियर बना दिया। अब इस वियर के दो कंपोनेंट हैं, इस तरफ वाला जिसे वियर प्रॉपर बोलते हैं, इस तरफ वाला अंडर स्लूइस पॉकेट। ये एक ऐसी पॉकेट बन जाती है जिस पॉकेट की डेप्थ नॉर्मल डेप्थ से भी ज़्यादा है और उसमें से कैनाल को पानी दिया जा रहा है। ऐसे समझ लीजिए एक बहुत बड़ा वाटर टैंक है, यहाँ पे आकर के उस टैंक के अंदर पानी आ रहा है, उस टैंक में से पानी कैनाल में जा रहा है, लेकिन जा किस प्रकार से रहा है, जा कुछ इस प्रकार से रहा है। ये वाटर की पॉकेट जो फॉर्म हो रही है, ये वाटर की पॉकेट कुछ ऐसी फॉर्म हो रही है कि अब इसमें से ये जो कैनाल में वाटर सप्लाई किया जा रहा है, Let's say this is your canal. तो अब ये कैनाल में जो पानी जा रहा है इस कैनाल के अंदर, यहाँ से ये कैनाल निकल गई आपकी इस तरफ, तो कुछ पानी यहाँ नीचे रहेगा जिसके अंदर क्या होगा, जैसे ही इस अंडर स्लूइस पॉकेट के अंदर पानी आया है उसके सेडिमेंट्स यहाँ सेटल हो जाएं। सेडिमेंट्स जब यहाँ सेटल हो जाएंगे तो यहाँ पर अंडर स्लूइस gate होंगे, इन gate को ओपन करके यहाँ से क्या निकाल लेंगे, सेडिमेंट निकाल लेंगे और रिलेटिवली क्लियर वाटर इस कैनाल में पहुंच पाएगा। इस अंडर स्लूइस पॉकेट के अंदर जो पानी प्रेजेंट रहेगा वो कितना प्रेजेंट रहना चाहिए कि वो इस कैनाल को पूरा भरा हुआ सप्लाई करे। जितना इस कैनाल का फुल सप्लाई लेवल है उससे ज़्यादा पानी इसके अंदर अवेलेबल हो, ताकि कैनाल को अगर हमें फुल सप्लाई लेवल पे भी भेजना है तो हम भेज पाएँ यहाँ से। तो इस तरीके से ये अंडर स्लूइस पॉकेट रहेगी। जो भी वाटर आ रहा है उस वाटर के अंदर जो टर्बुलेंस है वो इस रिलेटिवली एनक्लोज्ड पॉकेट के अंदर आके शांत हो जाएगा और जिससे सेडिमेंट सेटल होंगे और रिलेटिवली क्लियर पानी यहाँ से जाएगा। अगर डिस्चार्ज कम भी आया रिवर में यहाँ पे तो वो पानी पहले यहाँ जाएगा, ये वाला पोर्शन नीचा रहता है इसके कंपैरिजन में, इस साइड वाला वियर प्रॉपर ये ऊंचा रहता है, तो जब कम डिस्चार्ज होता है तो भी वो पहले यहाँ जाएगा, तो यहाँ से कैनाल में भेजा जा सकता है। आपने इसे एक डिवाइड वॉल की मदद से डिवाइड कर रखा है। ये पूरा वियर जो था इसमें वियर प्रॉपर और अंडर स्लूइस पॉकेट, इनको कैसे बनाया, एक डिवाइड वॉल बना करके आपने इनको सेपरेट कर दिया। तो डिवाइड वॉल की मदद से आपने ऐसा किया। अंडर स्लूइस पॉकेट से जो भी यहाँ सेडिमेंट्स हैं वो हटा दिया आपने। जो रिवर का वाटर आ रहा था उसे आपने गाइड बैंक से गाइड किया। यहाँ आसपास जो भी एलिवेटेड एरियाज थे, इस तरफ मान लीजिए यहाँ पर हिल्स थे, तो उन एलिवेटेड एरियाज से इन मार्जिनल बंड्स को कनेक्ट कर दिया, जिससे कि यहाँ जो भी पॉन्डिंग होगी, पानी इकट्ठा होगा, वो आसपास के एरिया को पानी में सबमर्ज ना करे। तो आपने एलिवेटेड एरिया से कनेक्ट कर दिया यहाँ और पानी इनके पीछे यहाँ पर पॉन्ड हो गया। अब इस कैनाल में वाटर चला जाएगा। सो, इसी से रिलेटेड कुछ कुछ टर्म्स देखते हैं फटाफट से कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आते हैं। Divide wall related already discuss कर लिया हमने कि ये डिवाइड वॉल का काम है इसको और इसको सेपरेट करना, वियर प्रॉपर को और अंडर स्लूइस पॉकेट को सेपरेट करना। डिवाइड वॉल की टॉप विड्थ जो होती है वो 1.5 से 2.5 मीटर होती है। डिवाइड वॉल का मेन काम क्या है, एक काम तो यह है इनको सेपरेट करना, दूसरा काम है कि अगर ऐसे क्रॉस करंट्स आए, वाटर अगर ऐसे इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा तो ये डिवाइड वॉल उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगी, उसके उस टर्बुलेंस को या क्रॉस करंट्स को सह पाएगी यहाँ पर, तो उसमें हेल्प करती है। फिश लैडर, ये जो आपको यहाँ दिख रहा है सेगमेंट, ये फिश लैडर होती है। जब फिश अपस्ट्रीम से डाउनस्ट्रीम जाती है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बहते हुए पानी के साथ चली जाएगी, लेकिन इन स्ट्रक्चर्स के कारण जब फिश की मूवमेंट वापस अगर अपस्ट्रीम साइड में हो तो वो फिश इन स्ट्रक्चर के कारण ऊपर जा नहीं पाएगी, यहीं पर टकरा टकरा के उसकी डेथ हो जाएगी। तो फिश या एक्वेटिक लाइफ को मेंटेन करने के लिए ये फिश लैडर हम बनाते हैं। फिश वार्मथ की तलाश में, फूड की तलाश में, अपने रिप्रोडक्शन की तलाश में डाउनस्ट्रीम एंड्स में जाती है। जब वो वापस लौट के आएगी तो उसके लिए यहाँ पर ये प्रोविजन हम रखते हैं।
So migratory fishes are called as anadromous fish, move from one part of the river to another part according to the season. In India, only one such migratory fish is found and that is hilsa. Canal head regulator का काम क्या है? कैनाल हेड रेगुलेटर रेगुलेट करेगा कि कैनाल के अंदर कितना पानी जाना चाहिए। अब इस कैनाल हेड रेगुलेटर को अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो वो कैनाल हेड रेगुलेटर आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। इसके बीच बीच में यहाँ पर पियर्स बने होंगे और यहाँ पर लगे होंगे गेट्स। जितना पानी आपको इसमें छोड़ना है उसी के करस्पॉन्डिंग आप उसे वेरी करवा सकते हैं। कैनाल हेड रेगुलेटर के ऊपर एक ब्रेस्ट वॉल बनी होगी, इसके ऊपर एक कंक्रीट की दीवार बनी हुई होगी कि किसी केस में यहाँ पॉन्डिंग अगर ज़्यादा हो जाए तो वो पानी ऊपर से बह करके ना निकले। यहाँ gate तो इतने में प्रेजेंट है, ऊपर के बैरियर भी प्रोवाइड कर दिया हमने जिससे इसके ऊपर से वो पानी बह करके ना निकले कैनाल हेड रेगुलेटर के। कैनाल हेड रेगुलेटर को ऐसे परफेक्टली 90 डिग्री पे ना प्रोवाइड करके कुछ ज़्यादा एंगल पे प्रोवाइड कर देते हैं जिससे ये पानी आए तो इसे डाइवर्ट करने में थोड़ी आसानी रहे हमें यहाँ। नेक्स्ट आते हैं ब्रेस्ट वॉल, ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। और then आते हैं सिल्ट एक्सक्लूडर और सिल्ट एक्सट्रैक्टर क्या होते हैं। सिल्ट एक्सक्लूडर का मतलब एक्सक्लूड कर देना। जैसे कॉलेज में फंक्शन था, उस फंक्शन में सीनियर्स ने आपको एक्सक्लूड कर दिया, आपको पार्टिसिपेट ही नहीं करने दिया, तो एक्सक्लूड कर देना, इन्वॉल्व ही नहीं हो पाए। एक होता है इजेक्ट कर देना, जैसे पेन ड्राइव आपके लैपटॉप में इंस्टॉल, इंसर्टेड है तो आप उसे क्या कर रहे हैं, इजेक्ट कर रहे हैं। डीवीडी ड्राइव के अंदर डीवीडी इंसर्टेड है, उसका बटन प्रेस करके जब आप उसे बाहर निकाल रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, इजेक्ट कर रहे हैं। सिमिलरली वाटर में, कैनाल के पानी में ऑलरेडी अगर सिल्ट जा चुकी है फिर आप उसे हटा रहे हैं तो वो सिल्ट इजेक्शन है। अगर पहले ही हटा दिया, कैनाल में जाने ही नहीं दिया, उससे पहले सिल्ट को हटा दिया तो सिल्ट एक्सक्लूडर कहलाएगा। अब दिखने में साउंड तो ये ज़्यादा करता है कि सिल्ट एक्सक्लूडर अच्छा है, कि सिल्ट एक्सक्लूडर जो कैनाल में पानी जाने से पहले ही सिल्ट को हटा दे वो अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है, सिल्ट एक्सट्रैक्टर ज़्यादा बेटर है। सिल्ट एक्सट्रैक्टर बेटर क्यों है? क्योंकि कैनाल में जब पानी एंटर कर रहा होगा तो वहाँ बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस होगा, वहाँ इतने अच्छे से सिल्ट नहीं हटेगी जितनी कैनाल में कुछ दूर तक जब पानी ट्रेवल कर गया, स्टेबिलिटी आ चुकी है, तो वहाँ ज़्यादा सिल्ट सेटल होगी, तब सिल्ट एक्सक्लूडर वहाँ अच्छा काम करेगा, तो सिल्ट एक्सट्रैक्टर बेटर है। Then आते हैं वियर्स, ये जो हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, इन वियर्स के अंदर पाइपिंग, अंडरमाइनिंग या फिर अपलिफ्ट प्रेशर, इनसे फाइट करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, इम्परवियस फ्लोर्स का यूज कर सकते हैं अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम साइड पे, डाउनस्ट्रीम साइड पे, या फिर ऐसी शीट पाइल्स का यूज कर सकते हैं जो कि उनके थ्रू डिस्चार्ज नहीं होने देगी और उनकी सेफ्टी इंश्योर करवाएगी। अगर अपलिफ्ट प्रेशर को रिड्यूस करवाना है तो आप अपस्ट्रीम डायरेक्शन में शीट पाइल यूज कर लेंगे, जिससे वाटर को इस तरीके से ट्रेवल करके ज़्यादा रास्ता दूर आना पड़ेगा और उसका अपलिफ्ट प्रेशर यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगा। अगर हम बात करें पाइपिंग की, तो पाइपिंग के लिए आप डाउन स्ट्रीम साइड पे भी शीट पाइल प्रोवाइड कर दीजिए, जिससे कि अब और ज़्यादा लॉसेज होंगे, पानी को और लंबा रास्ता तय करना पड़ेगा जिसमें कि उसके लॉसेज हो जाएंगे और फिर वो हमारा इतना नुकसान नहीं पहुंचाएगा इस वियर को। इसके अलावा सरफेस के ऊपर भी कुछ नुकसान हो सकते हैं, जैसे कि हाइड्रोलिक जंप्स फॉर्म हो सकते हैं सक्शन के कारण, सक्शन हो सकता है हाइड्रोलिक जंप के कारण। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, फ्लोर का प्रोफाइल ही ऐसा डिजाइन कर दें कि जिससे ये जंप्स फॉर्म ना हो। Construct floor as monolithic concrete mass instead of in different layers of masonry. Scouring of upstream होगी या डाउन स्ट्रीम की, तो उसके लिए आप शीट पाइल्स का या डीप पाइल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, इम्परवियस फ्लोर्स बना सकते हैं। क्रॉस ड्रेनेज वर्क के अंदर जब नेचुरली फ्लोइंग कोई स्ट्रीम है वो आ जाए, अगर नेचुरली फ्लोइंग स्ट्रीम और आपकी कैनाल ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करें तो हमें क्रॉस ड्रेनेज स्ट्रक्चर्स की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि इस केस में कोई नेचुरली फ्लोइंग ड्रेन का पानी यहाँ से जा रहा हो, कैनाल का पानी यहाँ से जा रहा हो, तो इसे क्या बोलते हैं, एक्विडक्ट बोलते हैं। एक्विडक्ट में अगर ये जो नेचुरली फ्लोइंग स्ट्रीम है ये पूरी भरी हुई जाए, ये पूरी भरी हुई अगर जा रही है, तो नेचुरल स्ट्रीम्स के लिए वर्ड हम क्या यूज़ करते हैं, फ्लड लेवल। इनके लिए क्या वर्ड यूज़ करते हैं, हाईएस्ट फ्लड लेवल। फ्लड का मतलब यहाँ पे ये है कि जो पानी बह करके इनके अंदर आ रहा है, कहीं पे बारिश हुई तो वो बारिश का पानी किसी ना किसी स्ट्रीम में तो बह करके आएगा, किसी ना किसी रिवर में तो आएगा, तो वो रिवर बह रही है यहाँ से, वो मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना पानी ला सकती है, तो उसका हाईएस्ट फ्लड लेवल से भी ऊंचा होगा इस कैनाल का बेड लेवल। तो ऐसे स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, एक्विडक्ट बोलते हैं, जिसमें कैनाल ऊपर जा रही है, नेचुरली फ्लोइंग वाटर स्ट्रीम जो है वो नीचे से जा रही है। So this is aqueduct. Siphon aqueduct में क्या होगा कि कैनाल का बेड जो है वो नीचा रहेगा इस नेचुरली फ्लोइंग स्ट्रीम के हाईएस्ट फ्लड लेवल से। अभी भी कैनाल है तो ऊपर ही इस नेचुरल जो ड्रेनेज स्ट्रक्चर है इसके नेचुरल ड्रेन के ऊपर ही है ये, लेकिन इसका बेड लेवल इसके हाईएस्ट फ्लड लेवल से नीचे है। या यूं कह लीजिए कि जब इस ड्रेन में ये जो नेचुरली फ्लोइंग वाटर आ रहा है इसमें अगर पूरा पानी भरा हुआ आ जाएगा, हाईएस्ट फ्लड लेवल आ जाएगा, तो ये कैनाल का बेड इसे डिप्रेस कर देगा, इसे दबा देगा। तो ये साइफन एक्विडक्ट है। नेक्स्ट आता है आपके पास सुपर पैसेज। सुपर पैसेज में क्या होता है, सुपर पैसेज के अंदर सुपर पैसेज में नेचुरल ड्रेन ऊपर जाएगी। जैसे बारिश का पानी अगर यहाँ गिरता है तो वो ऊपर ऊपर जा करके क्रॉस करेगा और कैनाल नीचे रहेगी। तो सुपर पैसेज में नेचुरल ड्रेन ऊपर रहती है और इसमें भी सेम ही क्राइटेरिया कि इसका जो बेड लेवल है नेचुरल ड्रेन का, इस कैनाल के फुल सप्लाई लेवल से जब ये कैनाल पूरी भरी हुई जाएगी, हम इसमें फुल सप्लाई करके भेजेंगे, तो इसके फुल सप्लाई लेवल से ऊंचा रहेगा इसका बेड। तो ये सुपर पैसेज होता है। फिर आते हैं साइफन। साइफन में कैनाल में पानी जो बह रहा है वो पाइप फ्लो की तरह बहने लग जाएगा। इस इमेज के अंदर तो पूरा फ्लो नहीं दिख रहा, पूरा दिख रहा होता तो हमें ये डक्ट्स भी नहीं दिखते। आप यूं मान लीजिएगा कि ये आपका नेचुरल ड्रेन था जो ऊपर से जा रहा है, जो आपको अभी यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन ये है।
और कैनाल में अगर पानी पूरा यहाँ तक भरा हुआ होता तो उस केस में इन डक्ट्स के थ्रू जो पानी आता वो पाइप फ्लो की तरह आता, प्रेशर के अंदर आता, तो इसे क्या बोलते हैं, साइफन बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव में इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आजकल कैसे पूछे जाने शुरू हो चुके हैं कि इनके रिड्यूस लेवल देख करके पूछता है आपसे कि इनका reduce level so and so है। जैसे इस केस में पूछ लेगा कि इसका हाईएस्ट फ्लड लेवल जो है वो 100 मीटर की हाइट पे है, कैनाल का बेड लेवल 110 मीटर की हाइट के ऊपर है, रिड्यूस लेवल पे है, तो बताएं ये कौन सा स्ट्रक्चर है। तो आपको पता है कैनाल का बेड लेवल अगर इसके हाईएस्ट फ्लड लेवल से भी ऊंचा है तो इसे एक्विडक्ट कहेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाने लगे हैं। देन आते हैं कि अगर सेम लेवल पे क्रॉस करवाना है तो लेवल क्रॉसिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेवल क्रॉसिंग का इस्तेमाल कैसे करेंगे? लेवल क्रॉसिंग के अंदर आपने एक मेन कैनाल यहां से जा रही थी, इसमें आपने क्या कर दिया, क्रॉस रेगुलेटर लगा दिया। यहां पर एक रेगुलेटर इस तरफ लगा दिया। यहां नेचुरल ड्रेन में पानी आ रहा था, नेचुरल ड्रेन का पानी आप तब मिक्स, जब मिक्स कर पाएंगे तभी तो ऐसा स्ट्रक्चर बनाएंगे। लेवल क्रॉसिंग के अंदर जब आप पानी को मिक्स कर सकते हैं, दोनों का पानी ऐसा है कि आपस में मिक्स किया जा सकता है, तभी आप लेवल क्रॉसिंग का इस्तेमाल करेंगे। आपकी मेन कैनाल ये जा रही थी, जब मेन कैनाल ये थी तो आप ये तो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि कैनाल का पानी नेचुरल ड्रेन में चला जाए, फिर तो कैनाल का पर्पज़ ही ख़राब हो रहा है ना हमारा। तो कैनाल का जो फुल सप्लाई लेवल है उसके बराबर एक दीवार बना देंगे यहाँ पर, कैनाल के फुल सप्लाई लेवल के बराबर यहाँ पे एक दीवार बना देंगे ताकि कैनाल का पानी इस ड्रेन में तो ना जाए। ये कर दिया हमने, लेकिन इस तरफ रेगुलेटर लगा देंगे। इस तरफ रेगुलेटर क्यों लगा दिया कि नेचुरल ड्रेन में अगर ज़्यादा पानी आया तो वो पानी तो हमें इसमें मिल जाएगा, इसके अंदर आ जाएगा इस कैनाल में, लेकिन पानी कैनाल में अगर ज़्यादा आ गया तो वो बाहर भी निकालना पड़ सकता है, तो आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। या फिर ये है कि कैनाल को कुछ रिचार्ज कर दिया, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जो बचा वो निकालना है तो वो भी निकाल सकते हैं। सिमिलरली इस तरफ जब आगे पानी आपको ज़्यादा भेजना है तो, तो इस रेगुलेटर के थ्रू ज़्यादा भेज दीजिए, यहाँ का पानी लीजिए आगे भेज दीजिए। अगर आपको ये है कि यहाँ पानी कम भेजना है इस डायरेक्शन में तो इस रेगुलेटर को कंट्रोल करके इसको ओपन कर दीजिए, यहाँ से पानी चला जाएगा। तो इस तरीके से लेवल क्रॉसिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। इनलेट एंड आउटलेट फॉर्म में भी हो सकती है कि आपने ये कैनाल जा रही थी, स्ट्रीम से पानी यहाँ पर इनलेट किया, जितना आपको चाहिए उतना इसमें रखा और कुछ यहाँ से आपने बाहर भेज दिया। क्वेश्चन रिसेंट ईयर्स में जो पूछा गया वो कैसा था कि फुल सप्लाई लेवल कैनाल का है कितने पर, 213.5 पे है। बेड लेवल ऑफ कैनाल ये 213.5 पे, बेड लेवल कैनाल का 213 पे। Highest flood level in drain, ये नेचुरल ड्रेन जा रही थी, इस नेचुरल ड्रेन का हाईएस्ट लेवल क्या है, 210 मीटर है। तो आप बताएं कि हाईएस्ट फ्लड लेवल इस नेचुरल ड्रेन का नीचे ही है इसके बेड लेवल से, तो एक्विडक्ट हो गया। ऐसा स्ट्रक्चर क्या है, एक्विडक्ट है।
नेक्स्ट, कैनाल के फॉल्स पे आते हैं। कैनाल फॉल्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है? जब भी नेचुरल ग्राउंड का स्लोप ज़्यादा हो हमारे डिज़ाइन स्लोप से तो हमें फॉल्स की ज़रूरत पड़ती है। हम हमारी मर्ज़ी से कहीं भी कैनाल को एकदम से बहुत ज़्यादा स्लोप नहीं दे सकते। अगर आपने ऐसा दे दिया तो पानी की वेलोसिटी बहुत तेज़ हो जाएगी, वो कैनाल ही आपकी टूट सकती है, कैनाल के मटेरियल की पूरी स्काउरिंग हो जाएगी। इसीलिए कैनाल को हम एक फिक्स्ड स्लोप के अकॉर्डिंग ही लेके जाना चाहते हैं। तो अगर आपका नेचुरल ग्राउंड कुछ इस प्रकार से जा रहा था, हमारा डिज़ाइन स्लोप तो था ऐसा, तो हम चाहेंगे वाटर का प्रोफाइल हमेशा इस लाइन के पैरेलल ही रहे। तो इसके लिए हम यहाँ से कुछ तो कट कर देंगे, इस जगह कुछ मटेरियल फिल कर लेंगे और इस तरीके से इस स्लोप के अकॉर्डिंग चलने की कोशिश करेंगे। लेकिन जब ऐसा फिजिबल नहीं है कि आप प्रॉपरली ये पूरा का पूरा ऐसा स्लोप मेंटेन करें आर्टिफिशियली, तो उस केस में हम क्या कर देते हैं, फॉल्स प्रोवाइड कर देते हैं कि एक्सेस एनर्जी को डिसिपेट कराओ कैनाल की और बाद में आगे फर्दर वैसा ही स्लोप मेंटेन करके चलो। तो इसमें पहला फॉल आता है ऑगी फॉल। ऑगी फॉल से रिलेटेड क्वेश्चन क्या याद रखना है आपको कि इसमें पहले यहाँ पर कॉन्वेक्स शेप, फिर कॉनकेव शेप। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में क्या पूछता है, क्या कीवर्ड यूज करता है, वो कहता है ऐसा कौन सा फॉल है जो कॉन्वेक्स और फिर कॉनकेव शेप प्रोवाइड करता है। यहाँ पे कॉन्वेक्स है, यहाँ पे कॉनकेव शेप है, तो ऑगी फॉल होता है, ऑगी फॉल का यूज करते हैं। फिर आते हैं रैपिड फॉल्स। रैपिड फॉल्स थोड़े से एक्सपेंसिव थे और इनके अंदर स्लोपिंग ग्लेसेस यूज़ किए गए थे, बोल्डर्स के या स्टोन्स के ग्लेसेस यूज़ किए गए थे, कुछ ऐसी शेप्स जो हैं ग्लेसेस की इस्तेमाल की गई, तो ये महंगे पड़ते थे। फिर ट्रेपेजॉइडल नॉच फॉल्स, जैसे नॉच आपने देखी होगी, नॉच कहाँ पे देखी होगी, कोई अच्छे रेस्टोरेंट में, होटल में आप गए होंगे तो वहाँ पे उनके रिसेप्शन पे या एंट्रेंस पे बहुत जगह पे ऐसे लगे होते हैं ना, वो पानी गिर रहा होता है ऐसे। तो नॉच क्या है, एक ऐसी सी शेप है जिसके ऊपर से ऐसे पानी गिर रहा है। तो वैसे ही ट्रेपेजॉइडल नॉच फॉल्स, अगर आप इनमें देखेंगे तो उस साइड से पानी आ रहा था, इस नॉच से आएगा, इस नॉच के अंदर, नॉच के नीचे वाली साइड पे एक लिप बना हुआ होता है, वो ऐसा लिप, वो लिप आगे ऐसे वाटर को आगे ड्रॉप कर देता है। तो ये ट्रेपेजॉइडल नॉच फॉल्स होते हैं। फिर आते हैं वेल टाइप फॉल्स, इनके अंदर अच्छा खासा वाटर का एनर्जी डिसिपेशन होता है। एक पानी का ही कुआं है, इसी के अंदर आकर के पानी गिर रहा है, अपनी एक्सेस एनर्जी डिसिपेट हो रही है। फिर एक बहुत बड़े डायामीटर के पाइप के थ्रू, या जिसे ह्यूम पाइप बोल देते हैं, उसके थ्रू वो पानी यहाँ जा कर के बाहर जा रहा है। तो इस लेवल से इस लेवल पर वाटर आ गया, लेवल भी चेंज हो गया हमारा, एनर्जी डिसिपेशन भी हो गया, स्ट्रक्चर को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा, क्योंकि पानी गिरा तो किसके ऊपर, पानी के ऊपर ही। इसी का फर्दर और अच्छा रूप आ जाता है जो कि शारदा टाइप फॉल में आपको देखने को मिलता है। तो शारदा फॉल के अंदर क्या होता है, यहाँ पे एक प्रोविजन करते हैं हम कि इतने डेप्थ ऑफ वाटर हमेशा भरा रहे, एक वाटर का कुशन बनाते हैं। अब पानी आकर के इस लेवल से इस लेवल पे गिरेगा, इस पे गिरेगा तो कोई कंक्रीट के स्ट्रक्चर पे तो गिर नहीं रहा, पानी पानी के ऊपर ही गिर रहा है, तो एनर्जी भी डिसिपेट हो जाती है और ये और अच्छा परफॉर्म भी करता है, एफिशिएंट भी रहता है। Straight type glacis fall, straight type glacis fall मतलब बस ऐसे ग्लेसिस आपने फॉर्म कर दिया, मैसनरी भी हो सकता है, स्टोन्स का भी हो सकता है, कंक्रीट का भी हो सकता है। तो इसके थ्रू हाइड्रोलिक जंप बनेगा, यहाँ से पानी इसके ऊपर से गिरेगा, यहाँ पर आकर के हाइड्रोलिक जंप का फॉर्मेशन होगा, जिसके कारण एनर्जी डिसिपेशन होगा। देन आते हैं मॉन्टेग टाइप फॉल। इस फॉल को इस तरीके से डिज़ाइन किया जाए कि यहाँ से पानी जिस डायरेक्शन में, जिस फ्लो में, जिस प्रोफाइल में गिरेगा, वैसे के वैसे ही इसको शेप प्रोवाइड की जाती है। तो काफ़ी महंगा डिज़ाइन ये पड़ता है और डिफ़िकल्ट टू कंस्ट्रक्ट होता है, इसलिए ये भी इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। नेक्स्ट आता है इंग्लिश टाइप फॉल, जिसके अंदर क्या होगा, यहाँ से इस क्रेस्ट से नीचे पानी गिरेगा और बैफल वॉल्स होंगे, दीवारें बनाई होंगी, छोटे छोटे ऑब्स्ट्रक्शन बनाए होंगे, जिन पे आकर के ये टकराएगा और एक्सेस एनर्जी को डिसिपेट कर देगा। कुछ छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें इन केस आप पढ़ना चाहते हो तो। इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इन इंडिया में आते हैं कल्चरल कमांड एरिया के हिसाब से मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट जो कि 10,000 हेक्टेयर से ज़्यादा कल्चरेबल कमांड एरिया होते हैं वो मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट कहलाते हैं। 10,000 से 2,000 के बीच में मीडियम, 2,000 से कम माइनर इरिगेशन, और फिर major and medium irrigation project को फर्दर क्लासीफाई कर दिया जाता है डायरेक्ट इरिगेशन मेथड, इनडायरेक्ट या स्टोरेज इरिगेशन मेथड से। Based on the way of water application के हिसाब से ग्रेविटी फ्लो इरिगेशन स्कीम होती है हमारे पास, लिफ्ट इरिगेशन स्कीम होती है। कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स के नाम हैं, कहाँ पर लोकेटेड है, किस रिवर के अंदर है, ये सब आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगा। देन आते हैं reclamation of soil, water logged soil. बहुत ज़्यादा इरिगेशन करने के कारण क्या हो जाता है, सॉइल की वाटर लॉगिंग हो जाती है। सॉइल पानी बहुत ज़्यादा वहाँ पर स्टेगनेंट रहेगा, जब पानी रुका हुआ रहेगा एरेशन नहीं होगा, एरेशन नहीं होगा तो उस केस में उस सॉइल की फर्टिलिटी लूज होनी शुरू हो जाएगी, प्लांट्स को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। सॉइल के अंदर के सॉल्ट्स जो हैं, नीचे के सॉल्ट्स, वो भी सरफेस पे आ जाएंगे, तो धीरे धीरे वो जगह बंजर बनना शुरू हो जाएगी। तो ये वाटर लॉगिंग कहलाता है। बहुत ज़्यादा इरिगेशन के कारण आसपास कोई कैनाल जा रही थी या फिर कोई रिवर जा रही थी, कैनाल अनलाइंड थी और रिवर जा रही थी जिसका डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा आ गया उस फील्ड में, तो वाटर लॉगिंग हो गई उसके अंदर। इनएडिकेट नेचुरल ड्रेनेज, अपने आप पानी बह करके नहीं जा रहा है, जो बारिश हुई, जो भी वहाँ पर पानी आया वहीं के वहीं रुक गया। एक्सेसिव रेनफॉल के कारण हो सकता है, सीपेज के कारण हो सकता है। आप क्रॉप रोटेशन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी ऐसी क्रॉप है जो बहुत ज़्यादा वाटर डिमांडिंग है तो एक बार ऐसी यूज़ कर सकते हैं जो कम वाटर को डिमांड करती हो, जिससे कि हम बैलेंस कर पाएँ। कैनाल की लाइनिंग कर दें ताकि कैनाल से बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज आपके फील्ड में ना आए। Reducing intensity of irrigation, improving internal drainage system और लिफ्ट इरिगेशन सिस्टम, इनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
डन। सॉइल रिक्लेम अगर करना है तो सॉइल रिक्लेमेशन का मतलब है कि कोई ऐसी सॉइल जो कि अनप्रोडक्टिव हो गई थी, अब उसे फिर से प्रोडक्टिव करना। उसे कैसे कैसे कर सकते हैं? लीचिंग के थ्रू कर सकते हैं। लीचिंग का मतलब कि अब उसमें ऐसा साफ पानी आप डालो जिससे कि सॉल्ट्स उसके डिजॉल्व होकर के और उस पानी के थ्रू बाहर निकल जाएं, अब आपकी सॉइल फिर से उपजाऊ हो जाए। कौन कौन से सॉल्ट्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं सैलिनिटी के लिए? तो सोडियम के साथ अगर क्लोराइड आ जाए, सल्फेट आ जाए, कार्बोनेट आ जाए, तो इन सब के कारण सॉइल इनफर्टाइल हो सकती है। तो सोडियम क्लोराइड, सोडियम सल्फेट या सोडियम कार्बोनेट ये होते हैं। क्लोराइड और सल्फेट मिलकर के वाइट अपीयरेंस देते हैं, कार्बोनेट ब्लैक अपीयरेंस देते हैं। अगर ये प्रेजेंट है और आप जिप्सम का यूज़ कर लेते हैं, कैल्शियम सल्फेट का यूज़ कर लेते हैं, तो कैल्शियम कार्बोनेट और सोडियम सल्फेट फॉर्म हो जाता है। So gypsum is added to soil before leaching. तो अगर सोडियम कार्बोनेट प्रेजेंट होगा तो वो हट जाएगा, सोडियम सल्फेट बन जाएगा और वो वाटर में डिसॉल्व होकर के वहाँ से हट जाएगा। ये वाली डिटेल थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, अगर पढ़ना चाहते हैं तो आपके ऊपर है, नहीं पढ़ना चाहते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है, ये पीडीएफ में आपको मिल जाएगी और फर्दर आप इसे रीड कर सकते हैं। लैंड का ड्रेन, लैंड में जो वाटर है उसको ड्रेन करवाना है अगर, तो सरफेस ड्रेनेज हो सकता है, सब सरफेस ड्रेनेज हो सकता है, जिनको हम यूज़ कर सकते हैं वाटर का एक्सेस पानी ड्रेन आउट करने के लिए। टाइल ड्रेन्स क्या होती हैं? टाइल ड्रेन्स होती हैं वो स्ट्रक्चर जिनकी मदद से हम, आपने इरिगेशन जो प्रोवाइड कर दिया, यहाँ पर फील्ड में पानी प्रोवाइड कर दिया, अब वो कैपिलरी वॉइड्स के अंदर लॉक हो जाएगा, कैपिलरी वॉइड्स कुछ पानी रख लेंगे, बाकी जो पानी बच गया एक्सेस वाला वो आकर के यहाँ पर इन साइड डिचेस के अंदर या इन आउटलेट्स के अंदर आकर के बाहर निकल जाएगा। तो ये प्रोविज़न है जिससे हम सॉइल का ड्रेनेज करवा सकते हैं। तो ये टाइल्स प्रोवाइड कर देते हैं हम, या फिर यहाँ ये कह लीजिए एक तरीके के परफोरेटेड पाइप्स होते हैं जिनमें एक्सेस वाला पानी निकल करके बाहर आ जाता है। ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही इरिगेशन इंजीनियरिंग इस एक सेशन के अंदर हमारा। Thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani. अगर आपको ये सेशंस अच्छे लगते हैं तो make sure you subscribe to this channel और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हमारे सेशंस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप तक इंस्टेंटली पहुंच पाएँ। साथ ही साथ में अगर आपने अपनी ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो Sandeep Jyani सिविल इंजीनियरिंग नाम से ऐप है, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा, जहां पे आप सिविल इंजीनियरिंग के अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा, और आप अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स और सजेशंस नीचे कमेंट में जब ये लाइव सेशन ख़त्म हो जाए, लाइव स्ट्रीम ख़त्म हो जाए, तब प्रोवाइड कर सकते हैं। अपने इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you so much, take care, bye bye, good night.